Hello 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 everyone, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं, और नहीं कर रहे हैं तो कर देना चाहिए, क्योंकि अब टाइम आपका किसका एग्जाम्स का आने वाला है, तो भाई पढ़ाई करना भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो फटाफट क्लास को शुरू कर देते हैं बिना देर करे। हम्म, जल्दी से क्या करना है भाई, वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, ताकि क्या है भाई कि वो लोग भी आ जाएं, क्लास को ज्वाइन कर ले। ठीक है, और जो नए बच्चे हैं उनको क्या करना है भाई, चैनल को सब्सक्राइब करना है, पड़ोस में बेल आइकन दिया हुआ है उसको प्रेस करना है ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। ठीक है, तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे क्या बात करेंगे आज, हम बात करेंगे अपने नए चैप्टर के बारे में। कौन सा है हमारा चैप्टर? तो भाई चैप्टर का नाम है पुष्पी पादपों का शारीर के बारे में, यानी कि आज उनके हम जो बाहरी संरचना होती है उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो चलो फिर बढ़ जाते हैं आगे बिना किसी देरी के और देखते हैं कि बेसिकली आज क्या है हमारे इस लेक्चर में। ठीक है, तो आज हमको क्या पढ़ना है, आज हमको ये तीन चीजें देखनी है। चीजों में क्या है ये, ये है भाई पादप ऊतक, ठीक है, और ये दो उसके क्या है प्रकार है, जिसके बारे में हमको क्या करनी है आज, बहुत सारी बातचीत करनी है। ठीक है, चलो ठीक है, यहाँ आ गए हैं। अब यहाँ पर क्या बात करना है कि चलो थोड़ा सा जान लेते हैं कि भाई हमने लास्ट क्लास में अभी तक क्या देखा था, जब हमने उसकी क्या बात करी थी भाई, हमने उसकी मॉर्फोलॉजी की बात करी थी। ठीक है, यानी कि आकारिकी के बारे में बात करी थी कि बाहर से वो कैसा दिखता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ हमें उनको क्या शरीर के बारे में बात करनी है। ठीक है, तो चलो भाई यहाँ पर जब हम बात करेंगे तो हम क्या देखेंगे, पुष्पी पादपों का शरीर जब देख रहे हैं हम, पुष्पी पादपों का शरीर की जब हम बात कर रहे हैं, ठीक है, जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो मतलब यहाँ पर कोई भी जीव है, ठीक है, कोई भी जीव मान लो आप कि कोई भी जीव, ठीक है, कोई भी जिंदा जीव, चाहे वो पेड़ हो, पौधा हो, ठीक है, और क्या हो, पशु पक्षी हो, हम इंसान हो, कोई भी हो, सबके सब क्या होते हैं भाई, सबके सब बने हुए होते हैं किससे, कोशिका से बने हुए होते हैं। ठीक है, कोशिका क्या है, जीवन की मूलभूत इकाई है, और क्या कह सकते हैं, सबसे छोटी इकाई भी यही होती है। ठीक है, चलो यहाँ तक ठीक है। अब यहाँ पर लेकिन जब हम बात करेंगे कि जब हम यहाँ शरीर की बात कर रहे हैं, जब हम यहाँ पर शरीर की बात कर रहे हैं यानी कि उसकी बॉडी की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर बेसिकली हम क्या देखेंगे, हम देखेंगे यहाँ पर कि कैसे निर्माण होता है। ठीक है, कैसे निर्माण होता है। ठीक है, फिर क्या देखेंगे कि भाई इसकी संरचना के बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, इसकी संरचना के बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, कि भाई इसमें क्या है संरचना में, कि इसकी लंबाई कैसे बढ़ती है। ठीक है, लंबाई के बारे में बात करेंगे। ठीक है, और क्या कि भाई इसमें चौड़ाई कैसे होती है, हम्म, चौड़ाई देखेंगे।
ठीक है, फिर संरचना में और क्या जाएगा, इसकी आंतरिक संरचना, अंदर की संरचना जो है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। हम्म, क्लियर यहाँ तक? चलो ये चीज तो क्लियर हो गई। लेकिन हमने यहाँ बात करी कि कोई भी जो जीव होता है वो किससे बना हुआ होता है, कोशिका से बना हुआ होता है, ठीक है। चलो मान लेते हैं कि ये क्या है, हमारी एक कोशिका है, ठीक है, ये क्या है, एक कोशिका है। फिर जब यही जो कोशिका किसमें, समूह में आती है, समूह में आ जाती है, यानी कि इस तरीके से ये कोशिकाएं आ गई हैं, ये क्या है, समूह है, ठीक है, ये कोशिकाओं का क्या हो गया, समूह में आ गई हैं। तो जब ये समूह में आती हैं तो क्या बनाती हैं ये, फटाफट से बताओ कमेंट में कि जब ये समूह में आ जाती हैं तो क्या बना देती हैं, किस किस को मालूम है, मुझे पता होना चाहिए, बताओ फटाफट से। तो ये जब समूह में आती हैं तो ये क्या बनाती हैं, ऊतक बनाती हैं, यानी कि tissue बनाती हैं, ठीक है। इस tissue से क्या होता है, एक पादप का क्या बनता है, शरीर बनता है, ठीक है, पादप का शरीर बनता है, ठीक है। और इसके साथ साथ ये जो ऊतक है, ठीक है, ये जो tissue है, ये बहुत सारे क्या करता है, काम भी करता है शरीर में, बहुत सारे काम भी करता है। काम बोल दो, कार्य बोल दो, जैसे कि एक जो है जड़ की बात करते हैं, मूल की बात करते हैं, तो उसकी लंबाई बढ़ना, ठीक है। तना है तो तने की चौड़ाई बढ़ना, अगर पेड़ ऊपर की है, ठीक है, जो प्ररोह तंत्र है उसके ऊपर की लंबाई, ठीक है। तो इन सब चीजों के में ये जो tissue है इसका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस है, इसका एक इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। चलो फिर बिना किसी देरी के भाई शुरू करते हैं कि जब हम बात कर रहे हैं कि भाई जीव में कोशिका होती है, कोशिका से क्या बनते हैं, ऊतक बनते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम क्या बोल सकते हैं कि आ, हम अगर पादप ऊतक की बात कर रहे हैं तो हम क्या बोल सकते हैं कि भाई ये जो पादप की कोशिकाओं का समूह है, ठीक है, ये जो पादप की कोशिकाओं का समूह है ये क्या है, इसकी उत्पत्ति, इसकी उत्पत्ति किससे हुई होगी, इसकी उत्पत्ति किससे हुई होगी भाई, जो पहले उपस्थित थी कोशिकाएं, या ठीक है जो पहले उपस्थित कोशिकाएं थी, ठीक है, पहले उपस्थित कोशिकाओं से, ठीक है, पहले उपस्थित कोशिकाओं से इसकी उत्पत्ति हुई होगी, ठीक है। और ये सब क्या है, कार्य में समान होते हैं। कार्य कैसा होता है इनका, समान होता है, एक जैसा काम करते हैं ये सब। क्लियर यहाँ तक? ठीक है, सबको यहाँ तक समझ में आ गई है ये बातें। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर डाउट होना चाहिए। एक एक पॉइंट बड़े प्यार से मैंने इस बोर्ड पे लिख के आपको समझाया है, करेक्ट?
चलो आगे बढ़ जाते हैं अब, ठीक है। चलो अब हमारे पास आ गया भाई पादप ऊतक, ठीक है। हमने यहाँ ऊतक की बात करी है कि यहाँ पर क्या बन रहा है, पादप ऊतक बन रहा है, है ना। तो इस पादप ऊतक यानी कि प्लांट tissue की जब हम बात कर रहे हैं तो चलो भाई ये जो प्लांट tissue होता है ये दो तरीके का होता है, जान लेते हैं, ठीक है। ये क्या है आपका, दो तरीके का है, ठीक है। पहला कौन सा है, दूसरा कौन सा है, फटाफट बता दो, कौन बताएगा मुझे कि पहला कौन सा है और दूसरा कौन सा है, जल्दी जल्दी बताओ फटाफट से, पता होना चाहिए। हाँ सारी चीजें मैम ही क्यों बताएं, आपको क्यों नहीं मालूम है? चलो ठीक है बता देती हूँ। तो पहला आता है विभज्योतक ऊतक, ठीक है। पहला क्या है, विभ्य, विभ, विभज्योतक ऊतक, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेरिस्टेमेटिक, मेरिस्टेमेटिक tissue, ठीक है। तो हमारा पहला तो ये आ गया है, ठीक है। अब दूसरा कौन सा आता है, दूसरा आता है स्थायी, ठीक है। दूसरा आ गया स्थायी ऊतक, यानी कि जिसको हमने क्या बोला, परमानेंट tissue, ठीक है, जिसको हमने बोला भाई परमानेंट tissue, करेक्ट। दो टाइप का है ये पादप ऊतक, एक विभज्योतक ऊतक है, दूसरा स्थायी ऊतक है, करेक्ट। चलो अब अगर विभज्योतक ऊतक की बात करते हैं भाई, तो ये ऐसे ऊतक होते हैं, ये क्या है, ऐसे ऊतक हैं, ये ऐसे ऊतक हैं जो इनमें क्या होता है, ऐसे ऊतक जिनकी कोशिका में विभाजन की ज्यादा क्षमता होती है, ठीक है, जिनकी कोशिका में क्या हो रहा है, जिनकी कोशिका में विभाजन की, विभाजन की क्षमता ज्यादा होती है, ठीक है, ज्यादा होती है, ठीक है। तो भाई ये ऐसे ऊतक हैं जिनमें जो है विभाजन की क्षमता ज्यादा होती है, इस चीज को गांठ बांध लेना, क्योंकि यहाँ पे विभ यानी कि विभाजन आ रहा है, विभ यानी कि विभाजन आ रहा है, इस चीज का खासकर ध्यान रखना है, ओके, ठीक है। तो ये ऐसे ऊतक हैं भाई जिनकी कोशिका में विभाजन की क्षमता ज्यादा होती है, मतलब कि ये लगातार विभाजन करते रहते हैं। क्या कर रहे हैं ये, लगातार विभाजन कर रहे हैं, ठीक है। चलो ठीक है, अब जब लगातार विभाजन क्या कर रहे हैं तो भाई इसका क्या काम हो गया इनका, इनका हो गया भाई ये पेड़ की मोटाई बढ़ाते हैं। क्या कर रहे हैं ये, मोटाई बढ़ाते हैं, ठीक है, मोटाई में वृद्धि, ठीक है, ठीक है, मोटाई में वृद्धि हो गई। अब लंबाई भी बोल सकते हैं हम, है ना, कि एक तो मोटाई हो गई है, फिर लंबाई, ठीक है, फिर चौड़ाई भी बोल सकते हैं हम पेड़ की, ठीक है। और क्या हो गया, फिर हम कह सकते हैं नए नए भाग का निर्माण, ठीक है, ये नया भाग बोल सकते हो, हाँ, नए भाग का निर्माण, का निर्माण, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये सब इसी विभाजन की वजह से होता है। अब ये बात कितने लोगों को क्लियर हो गई है ये बता दो फटाफट से, थम्स अप दिखा दो ताकि मैं इसको आगे बढ़ा सकूं, क्योंकि पूरा जो आज हम पढ़ने वाले हैं भाई यही पढ़ेंगे, यही दो चीजों को पढ़ेंगे, ध्यान में रखना है ना, ठीक है। नहीं समझ में आएगा तो एरोप्लेन उड़ जाएगा, इसलिए ध्यान पूर्वक ध्यान देना है, बिल्कुल एक एक चीज को समझना है। इसीलिए देखो सारी चीजें बोर्ड पे लिख रही हूँ एक एक पॉइंट, कि कहीं भी जो है दिक्कत ना हो। हाँ ठीक है, तो यहाँ पर ये देख लिया कि भाई यहाँ पर जो विभाजन होता है, लगातार विभाजन होता रहता है, तो इसी वजह से भाई ये काम यहाँ पे होता है, जो अभी आगे मैं एक डायग्राम बना के आपको समझाऊंगी, चिंता की कोई भी बात नहीं है, ठीक है। चलो यहाँ पर ये आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है भाई, यहाँ पर जब ये इतने सारे इतने सारे इतने सारे विभाजन करते रहते हैं, इतने सारे काम करते रहते हैं, तो यहाँ पर इनके पास एक ऐसा भी टाइम आता है कि जब ये जो विभाजन की क्रिया है ये क्या हो जाती है, रुक जाती है। फिर यहाँ पर विभाजन नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर ये जो डिवीजन हो रहा है वो बंद हो जाता है। फिर यहाँ पर क्या होता है, ये स्थिर रूप में आ जाते हैं, ये स्थिर रूप में आ जाता है, ये जो विभज्योतक ऊतक है, ठीक है, और विभाजन का कार्य रोक देता है, फुल स्टॉप लगा लेता है। और ये जो स्टेज आती है, ये जो अवस्था आती है, वो क्या कहलाती है, वो कहलाती है हमारी स्थायी ऊतक, जिसको हम परमानेंट tissue बोलते हैं, ठीक है। तो भाई ये जो स्थायी ऊतक है, यानी कि कहाँ से आया, इस मेरिस्टेमेटिक tissue यानी कि विभज्योतक ऊतक से आया, समझ गए। जब ये काम करना बंद कर देगा, जब ये फुल स्टॉप लगा देगा अपने ऊपर, तब जो है स्थायी ऊतक में क्या हो जाएगा, ये बदल जाएगा। क्लियर यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर। हम्म, चलो समझते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये क्या करते हैं भाई, ये पुष्प का निर्माण करते हैं, ठीक है। पुष्प का निर्माण इनसे होता है। फिर दूसरा बोल सकते हैं फल भी बनता है, फल का निर्माण भी इनसे ही होता है। क्लियर यहाँ तक, है ना। चलो इनको अब आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं ये जो विभज्योतक है और स्थायी ऊतक है, ये वापस क्या खेल खेल रहे हैं, यहाँ पर क्या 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 अंदर ही अंदर क्या चल रहा है इनके अंदर, आगे बात करते हैं। चलो फिर अगर हम व्हाइट पेन ले लेते हैं, पहले विभज्योतक ऊतक की बात करते हैं। हम्म, विभज्योतक ऊतक की बात करते हैं, ठीक है, यानी कि हमारा मेरिस्टेमेटिक tissue के बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि भाई ये जो विभज्योतक है ये तीन भागों में फिर से विभाजित हो जाता है, ठीक है। कितने भागों में होता है? तीन भागों में, ठीक है। तीन प्रकार हैं, मतलब इसके तीन प्रकार हैं, ठीक है। चलो जान लेते हैं कौन से प्रकार हैं। तो पहला प्रकार आता है शीर्षस्थ, ठीक है। पहला क्या आया? शीर्ष स्थ, ठीक है, विभज्योतक ऊतक, ठीक है, ऊतक, जिसको हमने क्या नाम दिया भाई, इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको? एपिकल, एपिकल मेरिस्टेमेटिक tissue, ठीक है, एपिकल मेरिस्टेमेटिक tissue पहला ये आता है। दूसरा क्या आता है? दूसरा हमारे पास आ गया भाई आ, अपना अंतःवेशी विभज्योतक ऊतक, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला? Intercalary meristematic meristematic tissue, ठीक है। दूसरा ये आया हमारे पास। तीसरा कौन सा आता है? तीसरा कौन सा आता है हमारे पास? तीसरा आता है पार्श्व विभज्योतक, विभज्योतक ऊतक, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं भाई? Lateral, lateral meristematic, meristematic tissue, ठीक है। तो ये क्या है, इसके तीन प्रकार हैं, ठीक है, शीर्षस्थ, अंतःवेशी और पार्श्व, ये तीन प्रकार हैं इसके, ठीक है। चलो ये हो गई। अब यहाँ पर क्या बात आपको याद रखनी है भाई, यहाँ पे और कोई बात याद नहीं रखनी है, इसका डायग्राम बना के मैं समझाऊंगी कि भाई ये कैसे कैसे आते हैं, ठीक है। चलो भाई हमने ये मान लिया कि ये इसमें डिवाइड हो रहा है। अब अगर हम किसकी सरल स्थायी की बात करते हैं, हुँ? आ जाओ यहाँ पर। अगर हम सरल, अरे क्या लिख रही हूँ, अब अगर हम व्हाइट पेन उठाना है, व्हाइट ही नहीं आ रहा है। अब अगर किसकी बात कर रहे हैं हम, स्थायी ऊतक की बात कर रहे हैं, ठीक है, स्थायी ऊतक की बात कर रहे हैं यानी कि परमानेंट tissue की बात कर रहे हैं, तो ये दो प्रकार का होता है, ठीक है। कैसा है ये? दो प्रकार का है। कौन कौन से दो प्रकार है इसके, जल्दी बता दो, किस किस को मालूम है कि इसके कौन कौन से दो प्रकार है, बता दो फटाफट से, बताओ बताओ जल्दी बताओ फटाफट से। चलो ठीक है, जिनको मालूम है वेल एंड गुड, जिनको नहीं पता है मैं बता देती हूँ। तो ये भैया दो प्रकार है। पहला आ जाता है हमारा सरल स्थायी ऊतक, जिसको क्या बोलते हैं हम, सिंपल परमानेंट tissue, ठीक है, ओके, सिंपल परमानेंट tissue. फिर दूसरा हमारे पास आ जाता है जटिल। देखो ये अपने नाम से ही बता देते हैं, जटिल यानी कि मुश्किल है ना, तो जटिल स्थायी ऊतक। स्थायी मतलब क्या होता है, जब आप कोई फॉर्म भरते हो तो, या फिर जैसे अपना क्या स्थायी प्रमाण पत्र होता है यानी कि परमानेंट, तो भाई ये अपने नाम से बता रहा है कि भाई सरल मतलब सिंपल, स्थायी मतलब परमानेंट, ऊतक मतलब tissue, जटिल मतलब कॉम्प्लेक्स आ गया, हम्म जटिल मतलब कॉम्प्लेक्स आ गया यानी कि मुश्किल, स्थायी मतलब परमानेंट आ गया, परमानेंट आ गया, ऊतक मतलब tissue आ गया, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या है, देखो अपने नाम से ही हर कोई अपने आप को बता देता है, ठीक है। क्योंकि देखो अगर हमारे माँ बाप हमारा नाम रखते हैं, वो सोच के रखते हैं कि हाँ अगर इसका नाम ये है तो इसका मतलब ये। किसी का नाम रोशनी है यानी कि, कि हम रोशनी क्यों रखते हैं कि नाम प्यारा है कि रोशनी, यानी कि घर में रोशनी रहेगी, किरण है, ठीक है। या फिर पवन किसी का नाम रख देते हैं, यानी कि पवन का मतलब क्या होता है, झोंका होता है हवा का, ठीक है, दीपक होता है। इस तरीके से अगर माँ बाप नाम रखते हैं, किस लिए रखते हैं कि भाई कुछ सोच समझ के रखते हैं कि हाँ इसका मतलब अच्छा है। तो बिल्कुल इनका जो नाम है तो ये भी अपने नाम से ही खुद को बता रहे हैं कि भैया मैं ये हूँ, करेक्ट। चलो आगे बढ़ जाते हैं, कौन सा कलर उठाएं, चलो येलो उठा लेते हैं। अब यहाँ पर अगर हम सरल स्थायी ऊतक की बात करते हैं, ठीक है, हम सरल स्थायी ऊतक की बात करते हैं तो ये तीन भागों में डिवाइड हो जा रहा है, मतलब फिर से इसके तीन पार्ट बन रहे हैं। कौन से हैं भाई? पहला है पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, ठीक है। दूसरा क्या है? कॉलेनकाइमा, ठीक है, दूसरा क्या है? कॉलेनकाइमा। और तीसरा क्या आ गया हमारे पास? तीसरा आ गया स्केलन कैलनकाइमा, ठीक है। तो ये तीन चीजें यहाँ पर हमें फिर से मिल जाती हैं, ठीक है, तीन चीजें हमें फिर से मिल गई। हम्म, लेकिन अगर मैं बोलूं कि भाई ये जो सरल स्थायी ऊतक है और जटिल स्थायी ऊतक है, इनका काम क्या है, तो काम के हिसाब से अगर मैं पहले जटिल बताऊं ना, तो जटिल का काम क्या आ जाता है भाई कि इसकी जो उत्पत्ति होती है ना, इसकी जो उत्पत्ति है वो समान कोशिकाओं से होती है, यानी कि जो एक सी सेल होती है उन्हीं से ये बनता है, ठीक है, समान कोशिकाओं से हो रही है, ठीक है, समान कोशिका से होती है। वहीं अगर मैं इसका क्या बता रही हूँ, कार्य के बारे में बता रही हूँ कि इसका काम क्या है, तो काम क्या होता है इसका, भिन्न होता है, ठीक है, विभिन्न, वी आ, या फिर भिन्न बोल दो, भिन्न होता है, ठीक। वहीं अगर मैं किसकी बात करती हूँ, सरल की बात कर लूँ कि भाई लो सरल की अगर हम बात कर लेते हैं, तो इस सरल में क्या है, अगर मैं इसकी उत्पत्ति की बात करती हूँ, ठीक है, ये कहाँ से उत्पन्न हो रहा है, तो उत्पत्ति इसकी कहाँ होती है भैया, समान कोशिकाओं से ही होती है, समान कोशिका से, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसके कार्य के बारे में बात कर रही हूँ, इसके कार्य के बारे में बात कर रही हूँ, तो कार्य क्या है उसका, समान होगा, ठीक है, एक समान इसका कार्य होगा, ठीक है। यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर हो गया है भाई, हम्म, कि उत्पत्ति क्या है, समान कोशिका से है, ठीक है, और जो कार्य है वो क्या है उसका, समान है। अब हमने क्या बोला कि भाई ये जो होता है सरल स्थायी ऊतक, ठीक है, इसके प्रकार क्या है, पैरेन्काइमा है, ठीक है, कॉलेनकाइमा है, और क्या है, स्क्लेरेन्काइमा है। अब अगर मैं इनका जो है इनका बोलूं कि भाई यहाँ पे क्या होता है, ये किसका समूह है या कैसे बना है, क्या सीन चल रहा है, तो मैं कहूंगी कि ये जो पैरेन्काइमा होता है, ये पैरेन्काइमा क्या होता है, जो जीवित कोशिका होती है, ठीक है, जो जीवित कोशिका का समूह है, ये जीवित कोशिका का समूह, ठीक है, ये क्या है, जीवित कोशिका का समूह होता है। कॉलेनकाइमा की अगर बात करती हूँ तो ये भी क्या होते हैं, जीवित कोशिका का समूह है, जीवित कोशिका का समूह होता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात स्क्लेरेन्काइमा की करती हूँ तो यहाँ पर एक ट्विस्ट आ जाता है कि भैया ये दोनों तो जीवित कोशिका का ग्रुप हो जाता है, समूह हो जाता है, लेकिन यहाँ कौन आती है, जो डेड सेल्स होती हैं, यानी कि जो मृत कोशिका होती हैं। तो ये क्या है भाई, ये मृत कोशिका का समूह है, कोशिका का समूह होता है, ठीक है। चलो यहाँ पर ये बात क्लियर हो गई। अब भैया ये तो स्थायी के बारे में हो गई है सारी बातें, लेकिन अगर बात हम किसकी करते हैं, अब कौन सा कलर उठाया जाए, ये जो यहाँ पे दिखाई देगा इसके बाद अलग से, चलो व्हाइट ही ले लेते हैं यार। इसके, ये तो इसके प्रकार हो गए तीन। हम्म, अब मैं इसके प्रकार की बात करूं तो इसके दो प्रकार होते हैं, ठीक है। एक तो अपना जाइलम हो गया, ये भी पढ़ोगे आप आगे, ठीक है, जाइलम। दूसरा क्या हो गया, फ्लोएम, ठीक है। ये सारी चीजें अभी हम कवर करेंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है। सिर्फ यहाँ पर आपको मैं चार्ट बना के समझा रही हूँ कि भैया समझ लो इन्हें, कंफ्यूजन बिल्कुल मत रखो, ठीक है। इससे पहले अभी हमने ये देखा शीर्ष, अंतवेशी और पार्श्व। चलो इसके बारे में एक डायग्राम बना लेते हैं और समझ लेते हैं। लेकिन ये दोनों चीजें क्या थी, देखो इसका पार्ट है, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं रखना है, बहुत अच्छे से एक एक चीज समझाइए। पहले मैंने आपको विभज्योतक समझाया है, देखो ये वाला पार्ट, ठीक है। फिर स्थायी ऊतक के बारे में बताया है, ये देखो ये स्थायी ऊतक के बारे में, तो बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रखना है। ये वन हो गया है, ये टू हो गया है, ठीक है। मैं लो यहाँ पे भी डाल देती हूँ वन टू थ्री, वन टू और ये लो थ्री, ठीक है ना। तो यहाँ पर बिल्कुल भी क्या करना है, कंफ्यूजन नहीं रखना है अपने को, ठीक है। सारी चीजें बिल्कुल क्लियर रखनी है। चलो अब क्या है, अब मैं बोल रही हूँ, मैं विभज्योतक के बारे में आपको बना के बताती हूँ कि भैया ये तीनों पार्ट कहाँ है और इनका काम क्या है, ये जानना भी हमारे लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो आ जाओ फटाफट से, फिर एक डायग्राम बनाते हैं। हम्म, देखो डायग्राम बना रही हूँ, अच्छे से समझ लेना बिल्कुल। डायग्राम अगर समझ गए तो ये सारी चीजें ना आपको, ये सारी चीजें अपने आप ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएंगी, ठीक है। ठीक है, चलो ये क्या है, ये एक जमीन है, ठीक है। ये क्या है, जमीन है। जमीन के नीचे क्या है, ये इसकी क्या है, जड़ें हैं। लो भाई ये जड़ें आ गई इसकी, ठीक है। जमीन के ऊपर क्या होता है, तना होता है। लो भाई ये तना आ गया, ये क्या है, तना आ गया इसका, ठीक है। अब अगर मैं सबसे पहले की बात करती हूँ, यानी कि सबसे पहले क्या आएगा, शीर्षस्थ विभ-, विभज्योतक ऊतक। सबसे पहले कहाँ हो सकता है वो, भाई शीर्ष पे होगा, ठीक है। क्यों शीर्ष स्थ आया है ना, शीर्ष यानी कि सबसे ऊपर चोटी, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे भी होगा, हम्म, यहाँ पे भी होगा, क्योंकि भैया इनको भी तो लंबाई चाहिए और इस तने को भी लंबाई चाहिए। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आ गया, सबसे पहला ये हमारा वन है, ठीक है, ये हमारा वन है। सबसे पहले हमारे पास आया, कुछ ज्यादा ही ऊपर हो जाएगा मेरा हाथ इसके हिसाब से, यहाँ लिख देती हूँ। सबसे ऊपर आया भाई, अरे विभज्योतक लिख रही हूँ, शीर्ष कौन लिखेगा, शीर्ष, शीर्ष स्थ विभज्योतक, विभज्योतक ऊतक, ठीक है। तो पहला हमारे पास ये आ गया। ये कहाँ मिलेगा? शीर्ष पे मिलेगा ये, चाहे वो ऊपर तने में हो या नीचे रूट्स में हो, ठीक है। तो ये हमारे सब वन है, ठीक है। वन इसलिए डाल रही हूँ ताकि आपको पता चलता रहे कि अच्छा मैम ने यहाँ यहाँ बताया था। ऐसा नहीं है कि मैंने वन यहाँ डाला है तो यहाँ नहीं है, जितनी भी रूट होंगी उनकी जितनी भी टिप होंगी, शीर्ष होगा, वहां सब में आपको ये शीर्ष स्थ विभज्योतक ऊतक मिल जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ मिल जाएगा। फिर दूसरे की क्या हम बात कर रहे हैं भाई, फिर यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर सबसे पहले हमने बोला शीर्ष स्थ ऊतक होता है। ये ऐसे ऊतक होते हैं जिनकी जो कोशिकाएं होती हैं, कोशिकाओं का समूह पादप के कहाँ होता है, शीर्ष पे होता है, ठीक है। पादप के कहाँ है, शीर्ष पे है और जड़ के शीर्ष भाग में होता है। इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, शीर्ष स्थ बोलते हैं, है शीर्ष स्थ, ठीक है। इसी वजह से बोलते हैं कि भैया पादप के शीर्ष पे भी है और जड़ के शीर्ष पर भी है, ठीक है। और ये क्या काम करता है, ये लंबाई बढ़ाने में हेल्प करता है, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं किसमें हेल्प कर रहा है ये, लंबाई बढ़ाने में, ठीक है। किसमें हेल्प करा भैया इसने, लंबाई बढ़ाने में मदद करता है, ठीक है, लंबाई बढ़ाने में ये मदद करता है, ठीक। तो ये हो गया हमारा पहला। दूसरा हमने क्या बोला, अंतःवेशी आता है हमारे पास, ठीक है। तो ये अंतःवेशी कहाँ मिल सकता है आपको, ये आपको यहाँ मिल सकता है, यहाँ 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 यहाँ, कहीं भी दिख रहा है आपको, ये मैं बना रही हूँ, नहीं दिख रहा ना। दूसरा डार्क कलर ले लेते हैं चलो थोड़ा सा, कि भाई कहाँ मिल सकता है, यहाँ है, यहाँ है, कहीं भी है, ठीक है, कहीं भी है, ये यहाँ मिल सकता है, रूट में भी मिल सकता है, कहीं भी, ठीक है, कहीं भी मिल सकता है ये। तो ये क्या है हमारा, ये है हमारा नंबर टू, ठीक है। ये क्या हो गया, टू है, ये जो व्हाइट कलर से दिख रहा है ना आपको, ये हर जगह क्या है, नंबर टू है। तो नंबर टू हमने क्या बोला कि नंबर टू क्या है, अंतःवेशी, ठीक है। क्या है ये, अंतःवेशी विभज्योतक ऊतक, ठीक है, ये है। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूं, अच्छा यहाँ पे बात करूं अंतःवेशी विभज्योतक ऊतक कि भैया इसका काम क्या है इसमें, हम्म, तो यहाँ पर आपको समझाती हूँ एक एग्जाम्पल लेके।
कि भाई गाय भैंस ये है, ये क्या खाती है? घास खाती है। चलो एक घास का मैदान बना देती हूँ, ठीक है, समझाने के लिए। ये क्या है, जमीन है, ये इस तरीके से लंबी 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 घास है, नीचे जड़ है इसके, ठीक है। एक गाय आती है, ये गाय चल चल के चल चल के आई, इसने ये खाना शुरू कर दिया, ठीक है। गाय है, बकरी है, भैंस है, इन्होंने इसको आके खाना शुरू कर दिया। अब खाना शुरू कर दिया तो क्या हुआ, खाते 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 ये कटा, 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 लास्ट में कितनी रह गई है, लास्ट में सिर्फ ये इतनी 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 रह गई, ठीक है। ये सब खत्म हो गई, ऊपर वाली कितनी रह गई, ये वाला पार्ट रह गया। ये वाला पार्ट कैसे रह गया कि देखो कैसे रह गया, ये जमीन के नीचे रूट है और ये इस तरीके से इतना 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 पार्ट रह गया, ठीक है। ऊपर का सारा खत्म हो गया, गाय भैंसे बकरी सब चर गई। हम्म, अब क्या होगा, धीरे धीरे यही जो अंतवेशी, ठीक है, विभज्योतक ऊतक है, अंतवेशी विभज्योतक ऊतक है, ये क्या काम करेगा, ये यहाँ पर फटाफट से विभाजन का काम शुरू कर देगा और ये फटाफट से क्या है, फिर से बढ़ने लग जाएंगी और बढ़ते बढ़ते फिर से लंबाई ले लेंगी, ठीक है, क्लियर। तो ये जो अंतःवेशी विभज्योतक है ये क्या काम करता है भाई, तो इसमें हम लिख सकते हैं कि ये नए भाग का निर्माण कर रहा है, नए भाग बोल सकते हैं या पुनः जो है, जो भी भाग है पुनः भाग का निर्माण कर रहा, करता है, ठीक है, का निर्माण करता है। ओके, यहाँ अगर लंबाई की बात की है मैंने तो किसमें करी है, लंबाई की बात जड़ और तने में करी है, ठीक है, जड़ में व तने में, ठीक है। ये दो चीजें क्लियर हो गई हैं बिल्कुल, है ना। चलो तीसरा बचता है हमारे पास, हम्म, तीसरा भी कौन सा डार्क कलर उठाएं जो दिखे आपको, चलो ब्लू उठा लेते हैं, कोई बात नहीं। अब अगर मैं पार्श्व की बात करती हूँ तो ये जो पार्श्व होता है, यानी कि पार्श्व क्या है, हाँ लेटरल, ठीक है, ये कहाँ मिलेगा आपको, यहाँ किनारों में मिलेगा, यहाँ किनारों में मिलेगा, ठीक है, जो क्या काम करेगा, इसको मोटाई देने का काम करेगा, ठीक है, जो क्या काम करेगा, इसको मोटाई देने का काम करेगा। तो चलो यहाँ लिख देते हैं तीसरा पॉइंट, ये क्या है हमारा तीसरा पॉइंट है पार्श्व विभज्योतक ऊतक, ठीक है, पार्श्व विभज्योतक ऊतक, ठीक है। अब अगर इसके हम काम की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इसके काम को देखें तो ये क्या करता है, मैंने क्या बोला, मोटाई में मदद करता है। हम्म, मोटाई बढ़ाने में मदद करता है या विभाजन करता है, ठीक है, मोटाई के लिए विभाजन करता है, ठीक है। यहां तक सारी बातें सबको क्लियर हुई है ना? मुझे नहीं लगता कि इसको समझने में कोई दिक्कत होनी चाहिए। हम्म, अब यहाँ पर एक मजे की बात और आती है कि भाई प्राथमिक विभज्योतक क्या होता है और द्वितीयक विभज्योतक क्या होता है। तो मैं प्राथमिक की बात करूं, हम्म, तो यहाँ पे समझो, यहाँ पर अगर मैं प्राथमिक की बात कर रही हूं तो भाई ये दोनों जो हैं ये क्या कहलाएंगे, प्राथमिक विभज्योतक ऊतक कहलाएंगे, ठीक है, ठीक है ना, प्राइमरी मेरिस्टेमेटिक tissue. लेकिन ये जो है पार्श्व विभज्योतक ऊतक, ये क्या कहलाता है, ये द्वितीयक कहलाता है, ठीक है, ये क्या कहलाता है, द्वितीयक विभज्योतक, विभज्योतक ऊतक, सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक tissue, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है? मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई भी डाउट होना चाहिए, ठीक है। बहुत अच्छे से एक एक लाइन बड़े प्यार से लिख लिख के समझाई है, ठीक है, तो सबको क्लियर होनी चाहिए। चलो अब ये सारा टेक्स्ट क्या है, ये वो सारा टेक्स्ट है भाई जो मैंने अभी आपको बोल बोल के बोल बोल के समझाया है। फिर से बता देती हूँ एक बार, कोई बात नहीं, कि भाई पौधों के शरीर में पाए जाने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या बोलते हैं हम, और जो साथ काम करती हैं, समान काम करती हैं, उसे हम पादप ऊतक यानी कि प्लांट tissue का नाम देते हैं। हम्म, दो तरीके के होते हैं, बता दिया है कि भैया विभज्योतक और स्थायी, ठीक है, मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट। अब भैया विभज्योतक की बात करते हैं तो पौधे में पाए जाने वाले ऊतक जिनकी कोशिकाओं में विभाजन की बहुत अधिक क्षमता होती है, क्या कहलाते हैं, विभज्योतक ऊतक कहलाते हैं। ये आकार में समान पतली कोशिका भित्ति वाले होते हैं, ठीक है, दो बार हो गई होती होती, ठीक है। और पौधे में स्थिति के आधार पर, जो स्थिति है उसके आधार पर ये तीन प्रकार के होते हैं कंडीशन के हिसाब से। तो भैया पहली आ गया शीर्ष स्थ, जहां पे हमने क्या बात करी, जड़ या तने के शीर्ष भाग पर पाए जाने वाले विभज्योतक ऊतक शीर्ष शीर्षतः विभज्योतक ऊतक कहलाते हैं। इनके विभाजन के परिणाम स्वरूप जड़ व तने की क्या होती है, लंबाई में वृद्धि होती है, जो मैंने बहुत ही प्यार से कहा आजा, यहाँ देखो, यहाँ डायग्राम में समझाया बहुत प्यार से, ठीक है। हम्म, आगे बढ़ते हैं। फिर है अंतःविष्ट विभज्योतक, ठीक है, अंतःविष्ट विभज्योतक। तो भैया पौधे में मैंने क्या लिखा है, अंतःवेशी, वाओ, अंतःविष्ट, अंतःविष्ट, ठीक है। हम्म, फिर कहीं और भी गलत लिखा होगा मैंने, हाँ यहाँ भी गलत लिखा है, बताओ, रबड़ ली नहीं है, अंतःविष्ट, ठीक है। चलो, हम्म, चलो, पौधों में पत्तियों का आधारीय भाग के तने के पर्व व पर्व संधियों में पाए जाने वाले विभज्योतक ऊतक अंदर वेसी विभज्योतक ऊतक कहलाते हैं। वेस्ट, क्या लिखा है, वेस्ट, ठीक है। इनकी कोशिकाओं में विभाजन के परिणाम स्वरूप नई शाखाओं का निर्माण होता है, जो मैंने आपको घास का एग्जाम्पल देके समझा दिया। हम्म? चलो पार्श्व आ जाता है अब, ठीक है। जड़ व तने के पार्श्व भाग में पाए जाने वाले विभज्योतक ऊतक पार्श्व पार्श्व विभज्योतक ऊतक कहलाते हैं। इनकी कोशिकाओं में विभाजन के परिणाम स्वरूप जड़ व तने की जो मोटाई होती है उसमें वृद्धि होती है, जिसे द्वितीयक वृद्धि कहते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास स्थायी ऊतक आता है। स्थायी ऊतक भी मैंने आपको समझाया है भाई कि विभज्योतक ऊतक लगातार विभाजन के बाद उनकी कोशिकाएं विभाजन की जो क्षमता होती है उसको खो देते हैं, ठीक है। ये जो स्थिति उसने प्राप्त कर ली है इसे स्थायी ऊतक का नाम दिया जाता है, ठीक है। पौधों में जो स्थायी ऊतक होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं भैया, सरल ऊतक और संयुक्त ऊतक, ठीक है। सरल और संयुक्त प्रकार का होता है, ठीक है। संयुक्त या फिर जटिल बोल दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और थोड़ा सा देख लेते हैं भाई सरल स्थायी ऊतक के बारे में। तो जब इसके बारे में हम बात करेंगे तो हम कह सकते हैं कि ये कोशिकाओं का वो समूह है, इसको हम लिख सकते हैं कि ये कोशिकाओं का वह समूह है जो क्या करता है, जो आकार में समान होता है, समान होता है, ठीक है, समान होता है और क्या करता है, समान कार्य भी करता है, और क्या करता है, समान कार्य भी करता है, ठीक है, समान कार्य भी करता है। अब ये क्या होता है आपका स्थायी ऊतक, ये क्या होता है, तीन प्रकार का होता है। ये क्या है आपका, तीन प्रकार का है, तीन प्रकार का होता है, ठीक है, तीन प्रकार का होता है। ये कौन कौन से तीन प्रकार होते हैं, चलो देख लेते हैं। भाई पहला प्रकार इसका आ गया पैरेन्काइमा, ठीक है, पहला आ गया, क्या आ गया, पैरेन्काइमा, ठीक है, पहला आ गया आपका पैरेन्काइमा। दूसरा क्या आ गया, कॉलेनकाइमा, ठीक है, कॉलेनकाइमा। फिर तीसरा क्या आ गया आपका, हाँ इंग्लिश में लिख रही हूँ <laughs> तीसरा क्या आ गया, स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है। तो ये तीन आ गए इसके, ठीक है, कि ये क्या होता है भाई, सरल स्थायी ऊतक, ये इन तीनों में डिवाइड होता है। देखो यहाँ पर हमने बात करी थी पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है। चलो ये तीन भागों में विभाजित हो गया है। अब यहाँ पर जानने वाली बात ये है कि क्या जानने वाली बात है कि ये जो पैरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा है, ये जो पैरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा है, ये क्या होती है, जीवित कोशिका होती है, ये जीवित कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, जीवित कोशिकाओं से बनी हुई होती है, ये भी कह सकते हैं। और ये जो स्क्लेरेनकाइमा है ये मृत मृत कोशिकाओं से, ठीक है, मृत कोशिकाओं से, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? चलो ठीक है, यहाँ समझ में आ गया है। यहाँ तक मुझे लगता नहीं कि कोई डाउट होना चाहिए, है ना? क्लियर है बिल्कुल सबको यहाँ तक कि भैया ये क्या है, ये कोशिकाओं का वो समूह है जो क्या करती है, ये आकार में समान होती है, ठीक है, और समान क्या करती है, कार्य भी करती है। अब तीन भागों में डिवाइड होती है ये, कौन से तीन भाग, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है। अब ये जो पैरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा ये क्या जीवित कोशिकाओं से बनी हुई होती हैं। वहीं इसका उल्टा भाई ये जो स्क्लेरेनकाइमा है ये मृत कोशिकाओं से बने हुए होते हैं, ठीक है। चलो थोड़ा सा इन तीनों के बारे में जान लेते हैं। इन तीनों के बारे में जान लोगे तो यहीं पे लिखते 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 आपको याद हो जाएगा, ठीक है, आगे के लिए कोई दिक्कत भी नहीं होगी। चलो हम्म लो, ठीक है, सबसे पहले हमारा क्या है? पैरेन्काइमा। सबसे पहले क्या है? पैरेन्काइमा, ठीक है। दूसरा क्या है हमारा? कॉलन काइमा, ठीक है। तीसरा क्या है? स्क्लेरन, स्क्लेरन काइमा, ठीक है। ये तीनों चीजें हमारे पास आ गई। अब हमने क्या बोला कि ये जो पैरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा है ये क्या है? जीवित कोशिकाएं जो होती हैं, जीवित कोशिकाएं होती हैं ये, ठीक है। ये क्या होती हैं? जीवित कोशिकाएं, ठीक है, जीवित कोशिका है ये, ठीक है। ये भी क्या है? जीवित कोशिका है, जीवित कोशिका, ठीक है। लेकिन वहीं इसका उल्टा स्क्लेरेन्काइमा क्या है? मृत कोशिका है, मृत कोशिकाएं, कोशिकाएं, ठीक है, मृत कोशिकाएं हैं, ठीक है। चलो ये हमने जान लिया है कि किस तरीके की कोशिकाएं हैं ये। फिर अगर हम यहाँ कोशिका भित्ति की बात करते हैं इनकी, ठीक है, तो कोशिका भित्ति में यहाँ पर क्या होता है कि भाई कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति में सेलुलोज होता है, ठीक है। कोशिका भित्ति में क्या होता है? सेलुलोज होता है। यहां पर क्या होता है? यहां पर कोशिका भित्ति में, कोशिका भित्ति में क्या होता है? सेलुलोज होता है, ठीक है। इसके बाद हेमी सेलुलोज होता है, हेमी सेलुलोज होता है, ठीक है, और पैक्टिन होता है, ठीक है। ये तीनों चीजें होती हैं। फिर अगर हम यहाँ स्क्लेरेन्काइमा की बात करते हैं तो यहाँ पर कोशिका भित्ति किससे बनी हुई होती है? लिग्निन नामक, लिग्निन, लिग्निन, ठीक है, लिग्निन नामक पदार्थ पदार्थ के जमाव से, पदार्थ के जमाव से बनती है, ठीक है, लिग्निन नामक पदार्थ के जमाव से बनती है। अब यहाँ पर क्या होता है, इस लिग्निन की वजह से, इस लिग्निन की वजह से क्या होता है, यहाँ पर ये परत ये मोटी होती है, ठीक है, क्या होती है, मोटी होती है ये इसकी, ठीक है। वहीं अगर हम यहाँ इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, ये पेक्टिन क्या है, जो भित्ति है यानी कि जो वॉल है तो इसके कोनों पे होती है, ठीक है, इसके कोनों पर होती है। इसी वजह से क्या होता है, ये जो इसकी, इसके कोने होते हैं ना, पेड़ों के कोने जो हो गए वो क्या होते हैं, मोटे होते हैं, ठीक है, इसी वजह से वो मोटे होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ सेलुलोज होती है इसलिए ये पतली होती है, कोशिका भित्ति पतली होती है सेलुलोज की वजह से, ठीक है। यहाँ तक सबको क्लियर है ना, आ रहा है समझ में, आ रहा है ना? चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर बात करते हैं कि भाई ये कोशिका कैसी होती है, मतलब इसकी आकृति की बात अगर हम करते हैं, ठीक है, अगर हमने इसकी आकृति की बात करी है तो आकृति कैसी हो सकती है इसकी, आ, आकृति कैसी हो सकती है इसकी, भाई गोलाकार हो सकती है, गोलाकार हो गई, अंडाकार हो गई, ठीक है, और कैसी हो गई, ये बहुकोणीय होती है, बहुकोणीय, ठीक है, यहाँ हो गई है। अगर आप कॉलेनकाइमा की बात करते हैं तो ये कैसी है, बेलनाकार, ठीक है, बेलनाकार हो गई, अंडाकार हो गई, ठीक है, अंडाकार हो गई, गोलाकार हो गई, ठीक है, ये ऐसी होती है। फिर अगर स्क्लेरेन्काइमा की बात होती है तो भाई ये गोलाकार है और ज्यादातर बेलनाकार, ठीक है, ज्यादातर बेलनाकार है। चलो समझ में आ गया। अब क्या बात करें भाई, यहाँ पर एक खाली स्थान पाया जाता है, यहाँ पर एक खाली स्थान पाया जाता है, ठीक है, अम, चलो यही लिख देते हैं, ठीक है, खाली स्थान पाया जाता है। तो यहाँ पर जो कोशिकाएं होती हैं, जो कोशिका है, ठीक है, कोशिका के मध्य में <clears throat> कोशिका के मध्य में क्या है, एक खाली स्थान पाया जाता है, खाली स्थान पाया जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं इसके बाद हम। ठीक है, फिर से यहाँ पे पहले एक लाइन बना लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखो कि भैया कोशिका के मध्य में क्या है, खाली स्थान पाया जाता है। तो वही जो वो खाली स्थान पाया जा रहा है, ठीक है, जो खाली स्थान पाया जा रहा है उसे क्या बोलते हैं हम, अंतरा, अंतरा कोशिका या कोशिकीय स्थान, इंटर सेलुलर स्पेस। ठीक है, अंतरा कोशिकीय स्थान बोला जाता है। ठीक, चलो अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कॉलेनकाइमा की, तो कॉलेनकाइमा में क्या है कि यहाँ पर जो कोशिका होती है, जो कोशिका है वो कैसी है, चिपकी हुई होती है, चिपकी हुई होती है, चिपकी हुई होती है। इसका मतलब है कि वहां पर कोई भी क्या है, जगह नहीं है। इसका मतलब अंतर, अंतरा कोशिकीय स्थान अनुपस्थित है, अनुपस्थित होता है। ठीक है, ओके, चलो यहां समझ में आ गया। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम उठाते हैं तो यहाँ पे कितने हो गए, चार। तो यहाँ पर पांच की अगर हम बात करते हैं, पांचवा देखते हैं, तो भाई पांचवा देखेंगे तो यहाँ पर ये क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण का क्रिया करते हैं, संश्लेषण की क्रिया करते हैं, क्रिया करते हैं। ठीक है, और जिसकी वजह से क्या होता है भाई, जिसकी वजह से ये क्या कर रहे हैं, भोजन का निर्माण कर रहे हैं, भोजन का निर्माण। ठीक है, और इसके साथ साथ क्या कर रहे हैं, उसका संचय भी कर रहे हैं। ठीक है, इसके साथ साथ उसका संचय भी कर रहे हैं। फिर यहाँ पर बात करते हैं तो भाई जब ये भी जीवित कोशिकाएं हैं तो इसका मतलब कि ये भी क्या करेंगी, ये भी भोजन, भोजन निर्माण करेंगी। ठीक है, भोजन निर्माण करेंगी और उसके साथ साथ क्या करेंगी, ये यांत्रिक सहारा बनेंगी, यांत्रिक सहारा बनेंगी, ठीक है। किसका भाई? जो छोटे छोटे नए नए भाग होंगे, कमजोर भाग होंगे उनका, ठीक है। क्लियर? चलो इधर आ जाते हैं। इधर अगर हम बात करते हैं तो ये क्या करते हैं, ये यांत्रिक सहारा बनते हैं ये भी, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये कठोर होती हैं, ठीक है, और क्या है, मोटी होती हैं, इस वजह से, ठीक है। इसके साथ साथ भाई फल भित्ति का निर्माण भी यही करते हैं, फल भित्ति का निर्माण करते हैं, ठीक है। इसके साथ एक और चीज कि भाई जो दालें होती हैं, जो दाल के बाहर का आवरण होता है, बाहर का आवरण होता है, वो भी यही होते हैं। आवरण गलत लिख दिया, आवरण का निर्माण होता है क्योंकि वो भी यही होते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा भाई, इन तीनों के बारे में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए अब। क्लियर आ गया समझ में? चलो आगे बढ़ जाते हैं। ओके चलो पैरेन्काइमा के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि इस ऊतक की कोशिकाएं पतली कोशिका भित्ति वाली गोल होती हैं। जलीय पादपों में इस ऊतक की कोशिकाओं के मध्य वाय होता है और भूरी होती है ये, जिसके परिणाम स्वरूप जलीय पादप हल्के होते हैं, वे जल की सतह पर तैरते रहते हैं। हम्म? इस ऊतक की कोशिका में मंड, प्रोटीन, वसा जैसे खाद्य पदार्थों का संचय होता है, ठीक है। पत्तियों में ये ऊतक जल संग्रह का कार्य भी करता है। कभी-कभी इनमें हरित लवक की उपस्थिति के कारण से ये प्रकाश संश्लेषी का कार्य भी करती है, ठीक है। चलो देख लो यहाँ पर ये क्या-क्या कार्य कर रहे हैं, यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको, है ना। नेक्स्ट आता है कॉलेनकाइमा, जिसको स्थूल कोण भी कहते हैं। इस ऊतक की कोशिकाएं गोल भुजाकार होती हैं तथा कोनों पर इनकी कोशिका भित्ति मोटी होती है। हरित लवक की उपस्थिति के कारण इस ऊतक की कोशिकाएं प्रकाश संश्लेषण का कार्य करती हैं। यह ऊतक पौधों के कोमल भागों को दृढ़ता प्रदान करता है, ठीक है। यहाँ क्लियर हो गया है, ओके ना। इसके बाद क्या है भाई, स्क्लेरेन्काइमा आता है, जिसको हम दृढ़ ऊतक भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? दृढ़ ऊतक।
ठीक है, दृढ़ ऊतक भी बोला जाता है इसको। तो भाई इस यह ऊतक पादप का मुख्य बलशाली ऊतक होता है। इसकी कोशिकाएं लंबी व नुकीली होती हैं तथा लिग्निन नामक पदार्थ के जमाव के कारण इसकी कोशिका भित्ति मोटी होती है। ये ऊतक पौधों में यांत्रिकी साधन व सहारा प्रदान करते हैं। ये पादप ऊतक से बने पादप तंतु का उपयोग चटाई व रस्सी में किया जाता है। ठीक है, इसका उपयोग किस किसे बनाने में करते हैं? चटाई और रस्सी को बनाने में करते हैं। ठीक है, चलो अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं कि भाई ये क्या है। तो इसको मैं कहूंगी कि ये वो ऊतक है। ये क्या है? ये वो ऊतक है। कैसे ऊतक है ये? जो आकार में क्या है? समान है, पर कार्य जो है इनके वो क्या है? भिन्न है। कार्य क्या है? भिन्न भिन्न है। ठीक है, कार्य क्या है? भिन्न भिन्न है। अब ये जो जटिल स्थायी ऊतक है ये क्या है? दो प्रकार के होते हैं। ये ये क्या है? दो प्रकार के। ठीक है, ये क्या है? दो प्रकार के होते हैं। कौन से हो गए दो प्रकार? भाई एक तो आपका जाइलम आ गया, ठीक है, और दूसरा क्या आ गया? फ्लोएम। ठीक है, दूसरा क्या आ गया? फ्लोएम आ गया। चलो जी मान लेते हैं। अब जाइलम का काम क्या है? जल का संवहन करना, है ना, जल का संवहन करना यानी कि जल को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना, ये किसका काम है? जाइलम का काम है। फ्लोएम के काम की बात करते हैं तो फ्लोएम क्या करता है? ये भोजन का संवहन करता है। ठीक है, कि भाई भोजन को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाता है ये। क्लियर सबको यहां तक? हम्म, अब अगर हम जल संवहन की बात कर रहे हैं तो भाई ये जल संवहन कहाँ से कहाँ जाता है? ये जाता है आपका जड़ से। ठीक है, कहाँ से जा रहा है ये? जड़, जड़ में से कहाँ जा रहा है? जड़ में से क्या कर रहा है ये? जड़ में से जल को अवशोषित कर रहा है, जल को अवशोषित ठीक है, जड़ में से जल को अवशोषित करता है ये, ठीक है। वहीं अगर हम फ्लोएम की बात कर रहे हैं यानी कि भोजन की बात कर रहे हैं तो भाई ये पत्तियों से, पत्तियों से भोजन संचय करता है। क्यों भाई? क्योंकि पत्तियां भोजन कैसे बनाती हैं अपना? फोटोसिंथेसिस, यानी कि किससे बना रही हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ये अपना खाना बना रही हैं। चलो ये भी मान लेते हैं। अब हम क्या बात करते हैं, अगर मैं जाइलम के बारे में बात करती हूँ, अब अगर मैं जाइलम के बारे में बात करती हूँ, ये रहा आपका जाइलम, ठीक है, और ये क्या रहा? फ्लोएम, ठीक है, ये आ गया जाइलम, ये आ गया फ्लोएम। तो जो जाइलम होता है ये कितने भागों में होता है भाई? पहला आपका किसमें आ जाएगा? वाहिनिकाएं, ठीक है, वाहिनिकाएं जिन्हें हम ट्रैकेट्स बोलते हैं, ठीक है, जिनको हमने ट्रैकेट्स बोला। दूसरा क्या आ गया? दूसरा वाहिका आ गया, ठीक है। तीसरा क्या आ गया? जाइलम पैरेन्काइमा, ठीक है। चौथा क्या आ गया? जाइलम तंतु आ गया, ठीक है। तो ये क्या है भाई? ये जाइलम के आ गया कि इसमें जाइलम में ये सारी चीजें हैं। अब अगर फ्लोएम में देखते हैं तो फ्लोएम में क्या है? चालनी कोशिका, ठीक है। दूसरा क्या है? या तो साथी बोल लो जिसको कंपेनियन बोलते हैं, साथी या सहचर, कंपेनियन सेल जो होती है, सहचर कोशिका, ठीक है। फिर क्या है हमारे पास? फ्लोएम पैरेन्काइमा, और लास्ट में क्या है हमारे पास? फ्लोएम तंतु, ठीक है। तो ये क्या है? ये भैया जाइलम के पार्ट है, वो फ्लोएम के पार्ट है, ठीक है। तो ये इस तरीके से पूरा डिवाइड हो गया है, कहीं भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, सबको अच्छे से याद होना चाहिए। आ गई समझ में? ये भैया जटिल स्थायी ऊतक का थोड़े सा इसके बारे में लिखा है कि चलो ये भी देख लेते हैं अब कि जटिल ऊतक में एक से अधिक प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, ये मिलकर एक इकाई की तरह कार्य करती हैं, ठीक। जाइलम तथा फ्लोएम जटिल ऊतक के उदाहरण आते हैं। जाइलम मूल से पानी तथा खनिज लवण को तने तथा पत्तियों तक पहुंचाने के लिए एक संवहन ऊतक की तरह कार्य करता है। यह पौधे के अंगों को यांत्रिक सहारा भी देता है।
ये चार तत्वों यानी कि वाहिनी वाहिका, जाइलम तंतु और जाइलम पैरेन्काइमा से मिलकर बना होता है। तो अगर मैं जटिल ऊतक की बात करती हूँ तो हमको मालूम है कि भाई हम क्या है, जटिल ऊतक को क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स tissue बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो कॉम्प्लेक्स tissue है, यहाँ क्या है कि भाई जो कोशिकाएं होती हैं, जो कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, उसकी उत्पत्ति क्या होती है, समान होती है। इसकी उत्पत्ति क्या है, समान होती है, ठीक है। चलिए ठीक है, मान लेते हैं। अब इसके कार्य की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, इसके कार्य की अगर हम बात करते हैं तो भाई कार्य क्या है, अलग-अलग। कार्य क्या है, अलग-अलग होता है, ठीक है। उत्पत्ति समान है लेकिन जिसका काम है वो अलग-अलग है, ठीक है। चलो जान लेते हैं। अब ये जो होती है ये दो प्रकार की होती है, ठीक है, इसके प्रकार देख लेते हैं। पहला हो गया हमारा जाइलम, ठीक है, और दूसरा क्या हो गया हमारा फ्लोएम, ठीक है। पहला हो गया जाइलम, दूसरा क्या हो गया, फ्लोएम हो गया है हमारा। चलो ठीक है, मान लेते हैं। अब अगर हम जाइलम की बात करते हैं तो देखो नाम से ही समझ में आ रहा है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, जल का संवहन हो रहा है। यहाँ पर जल का संवहन हो रहा है, ठीक है, यानी कि जल जो है इसी जाइलम की वजह से पूरे पेड़ों में, ठीक है, जा रहा है, पूरे पेड़ के पार्ट में जा रहा है। अगर हम फ्लोएम की बात करते हैं तो फ्लोएम में क्या होता है, भोजन का संवहन होता है, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, भोजन का संवहन हो रहा है। इसमें जल का संवहन, उसमें भोजन का संवहन हो रहा है, ठीक है। अब अगर हम क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं भाई कि जाइलम के क्या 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 है, कंपोनेंट्स क्या है इसके। तो भाई सबसे पहला क्या आ गया हमारे पास, वाहिनिकाएं, वाहिनिकाएं, ठीक है, ये आ गया। दूसरा हमारे पास वाहिका आ गया, ठीक है। तीसरा हमारे पास जाइलम पैरेन्काइमा आ गया, पैरेन्काइमा, ठीक है। और चौथा क्या आ गया हमारे पास, जाइलम तंतु आ गया, ठीक है। तो ये इसके कंपोनेंट्स हैं। अब अगर बात मैं फ्लोएम की करती हूँ कि फ्लोएम में क्या क्या आता है, तो फ्लोएम में हमारे पास आते हैं, क्या आते हैं, कौन सा कलर उठाया जाए, रेड ले लेते हैं। चलो हमारे पास आ गया भाई चालनी कोशिका यानी कि सीव ट्यूब। फिर हमारे पास आ गया सहचर, या जिसको हम साथी कोशिका भी बोलते हैं, साथी कोशिका, ठीक है, यानी कि कंपेनियन सेल जो होती हैं। फिर हमारे पास क्या आ गया, फ्लोएम, फ्लोएम पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, ठीक है। फिर हमारे पास क्या आ गया, फ्लोएम तंतु, ठीक है। तो ये चीजें क्या है, ये इसके कंपोनेंट हैं। अब मुझे बताओ कि यहाँ पर ये दोनों चीजें आप सभी को क्लियर हो गई हैं कि भाई फ्लोएम में क्या है, जल का संवहन हो रहा है और ये उसके कंपोनेंट हैं, ठीक। और यहाँ सॉरी जाइलम में और फ्लोएम में भोजन का संवहन हो रहा है और ये उसके कंपोनेंट हैं, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर एक और चीज याद रखनी है कि भाई संवहन का मतलब क्या होता है कि एक जगह से दूसरे जगह, मतलब जो स्थानांतरण होना किसी भी चीज का, और ये जाइलम और फ्लोएम दोनों मिलके क्या है, संवहन ऊतक बनाते हैं, ठीक है। कि दोनों क्या कर रहे हैं, ये स्थानांतरण कर रहे हैं किसी भी चीज का, ट्रांसफर कर रहे हैं, ठीक है, इसीलिए। चलो आगे बढ़ जाते हैं। देखो ये जो है यहाँ पर क्या है भाई, जटिल ऊतक में एक से अधिक प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, ये मिलकर एक इकाई की तरह कार्य करती हैं। ये हमने क्या है लास्ट क्लास में पढ़ लिया था पूरा का पूरा, ठीक है, इसलिए इसको कंफ्यूजन मत रखना बिल्कुल भी, ठीक। तो ये सब क्या है, हमने जब पढ़ लिया है, ये रिकैप है, इसको आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। ये जान लीजिए कि वाहिका व वाहिनिकाएं जल का अवशेषण अवशोषण करती हैं, ठीक है, अवशोषण करती हैं। जाइलम पैर, जाइलम पैरेन्काइमा में भोजन का संचय होता है तथा जाइलम तंतु पौधों को यांत्रिक सहारा प्रदान करने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ तक मुझे लगता है आप सभी को क्लियर हो जाना चाहिए कि क्या यहाँ पे बातचीत चल रही है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहली बात करते हैं वाहिनिकी की। ये पहला कंपोनेंट आता है, ठीक है, किसका, जाइलम का। तो यहाँ पर जब हम इसकी बात करते हैं तो ये क्या होती है, ये होती है भाई लंबी अथवा लंबी अथवा नलिकाकार, नलिकाकार कोशिका, ठीक है, नलिकाकार कोशिका। चलो ठीक है, मान लिया। फिर यहाँ पर जो कोशिका भित्ति होती है, यहाँ पर जो कोशिका भित्ति होती है, कोशिका भित्ति होती है वो कैसी है, मोटी होती है, ठीक है। किस वजह से, किस वजह से, लिग्निन की होती है, इस वजह से, ठीक है।
मोटी होती है लिग्निन की वजह से, ठीक है, लिग्निन की वजह से होती है, लिग्निन की बनी हुई होती है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर यहाँ पर हम गुहिका की बात करते हैं, गुहिका की बात करते हैं तो ये जो गुहिका है वो शुंडाकार होती है, ठीक है, क्या होती है, शुंडाकार है वो यहाँ पर। अब हमको मालूम है कि ये जो वाहिनिकी है ये मृत है, ठीक है, ये मृत है और प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है। ये क्या है, मृत है और प्रोटोप्लाज्म विहीन है, ठीक है, ये मृत है और प्रोटोप्लाज्म विहीन है, ठीक है। अब कोशिका भित्ति जो होती है यहाँ पर इसकी, अगर हम कोशिका भित्ति की अगर बात करते हैं तो वो क्या होती है, बात की थी हमने कि भाई ये मोटी होती है, ठीक है, मोटी होती है और आकृति कैसी होती है इसकी, अलग होती है। यहीं पे लिख देते हैं, आकृति कैसी है, अलग होती है, भिन्न होती है, ठीक है, चलो मान लेते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर कि भाई जो पुष्पी पादपों में क्या होता है, पुष्पी पादपों में वाहिनिकी, वाहिनिकी और वाहिका पानी के स्थानांतरण, पानी के स्थानांतरण के लिए के लिए मुख्य के लिए मुख्य क्या है, मुख्य अवयव, ठीक है, अवयव है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर कि भाई वाहिनिकी जो है वो क्या है, क्या किससे बनी हुई है और उसमें क्या होता है, क्या सब कुछ चलता है, वो देखो यहाँ पर बहुत शॉर्ट में समझा दिया गया है कि लंबी है, नलिकाकार है, कोशिका भित्ति मोटी है, लिग्निन की बनी होती है क्योंकि, और आकृति इसकी अलग होती है, मतलब भिन्न होती है। गुहिका शुंडाकार होती है यहाँ पर, ये मृत कोशिकाएं हैं और प्रोटोप्लाज्म इसमें नहीं होता है। पुष्पी पादपों में वाहिनिकी और वाहिका पानी का स्थानांतरण करने के लिए, ट्रांसफर करने के लिए मेनली यही होती है। चलो अब अगर वाहिका की बात करते हैं तो वाहिका कैसी है, लंबी है, ठीक है, लंबी है और सिलेंडराकार है, ठीक है, लंबी है और सी सिलेंड्राकार, ठीक है, लंबी है और सिलेंडराकार है, ठीक है। चलो अब इसमें बहुत सी कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, इसमें क्या है, बहुत सी कोशिकाएं होती हैं, इसमें बहुत सी कोशिकाएं होती हैं जिन्हें वाहिका अवयव कहते हैं, ठीक है, वाहिका अवयव कहते हैं। अब ये जो कोशिकाएं हैं तो इनमें प्रत्येक की प्रत्येक की भित्ति लिग्निन से बनी हुई होती है, लिग्निन की होती है, ठीक है। देखो ये एक एक चीज लिख लिख के इसलिए समझा रही हूँ कि मेरे साथ साथ आप भी बोलोगे तो आपको भी याद हो जाएगी, नहीं समझोगे तो नहीं याद होगी, फिर सबका एरोप्लेन उड़ जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ ये क्या होता है कि यहाँ पर एक बड़ी केंद्र गुहिका होती है, गुहिका होती है, ठीक है। फिर क्या आता है नेक्स्ट कि भाई यहाँ पर क्या होता है, वाहिका में, वाहिका में क्या होता है, प्रोटोप्लाज्म नहीं होता, इसमें भी प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है। ये क्या है, ये लंबवत, ये लंबवत एक दूसरे से, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ क्या है, छिद्रित, हाँ छिद्रित पाइप की भांति जुड़े रहते हैं। ओके, ठीक है। यहां पर एक और पॉइंट आता है, क्या पॉइंट आता है भाई, कि वाहिका जो है, वाहिका का होना, अगर वाहिका मौजूद है तो उसका होना क्या होता है, एंजियोस्पर्म में, एंजियोस्पर्म का एक मुख्य गुण है, ठीक है, एंजियोस्पर्म्स का ये क्या है, मेन कैरेक्टर है कि उसमें ये पाई ही जाती है। ठीक है, तो इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है, फटाफट से थम्स अप करके बता दो ताकि इसके आगे की कहानी को हम बढ़ा सके। ठीक है, बातें मत करो, बातें मत करो, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, यही काम में आएगा आगे चल के, ये बातें यही की यही रह जाएंगी। चलो आगे हमारे पास अब क्या आता है भाई, कहाँ चले गए, फ्लोएम। ठीक है, तो आगे हम किसकी बात करते हैं, फ्लोएम की। लेकिन फ्लोएम से पहले क्या जानते हैं हम लोग, चलो फ्लोएम से पहले एक और चीज के बारे में बात कर लेते हैं, जो क्या है, जो है जाइलम तंतु। जाइलम तंतु के बारे में चलो थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये जो जाइलम तंतु है, ठीक है, इसकी क्या है, इसकी जो भित्ति होती है वो मोटी होती है। इसकी जो भित्ति होती है वो क्या है, मोटी होती है, मोटी होती है। ठीक है, और इसका जो है क्या, इसका केंद्रीय, इसका केंद्रीय जो गुहिका है, ठीक है, वो क्या है, विलुप्त, विलुप्त होती है। ठीक है, केंद्रीय गुहिका क्या है, विलुप्त है। इसके आगे की अगर मैं बात करूं तो यहां पर क्या होता है, ये पट्टीय हो सकती है, ठीक है, पट्टीय हो सकती है अथवा अपट्टीय हो सकती है, हो सकती है। ठीक है, दोनों में से कुछ भी हो सकती है। तो चलो एक छोटा सा डायग्राम बनाते हैं कि ये क्या है, इस तरीके से मौजूद होती है। ठीक है, अगर यहाँ पर ये इस तरीके से लाइनें मौजूद हैं, ठीक है, और इसके ऊपर ये केंद्रक है, तो ये क्या हो गई, पटीय। ठीक, और खाली केंद्रक ऐसे मौजूद है, ये क्या हो गई, अपटीय। ठीक है ना, तो दोनों चीजों में ये अंतर है। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ बात करते हैं हम, किसकी बात करेंगे, जाइलम पैरेन्काइमा की बात करते हैं। चलो जाइलम पैरेन्काइमा की यहाँ पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ठीक है, तो ये कैसी कोशिकाएं होती हैं, ये जीवित कोशिकाएं होती हैं। ठीक है, कैसी कोशिकाएं हैं ये, कोशिकाएं कैसी हैं ये, कोशिकाएं कैसी है ये? जीवित होती हैं, जीवित होती हैं, ठीक है। अब अगर इनकी कोशिका भित्ति की हम बात करते हैं कि इनकी कोशिका भित्ति कैसी है, ठीक है, तो कोशिका भित्ति की अगर बात हो रही है, कोशिका भित्ति की अगर बात हो रही है तो कैसी है वो? सेलुलोज से बनी है, ठीक है, सेलुलोज से बनी है। और जब सेलुलोज से बनी है तो इसी कारण कैसी है? पतली है, ठीक है, इसी कारण क्या है? पतली है। अब इसमें क्या होता है, इसमें स्टार्च, ठीक है, और वसा, ठीक है, तथा अन्य पदार्थ, तथा अन्य पदार्थ जैसे टेनिन हो गया, ठीक है, जैसे क्या हो गया? टेनिन। ये क्या होते हैं? ये भोजन के रूप में, भोजन के रूप में संचित रहता है, संचित रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम पानी की बात करते हैं तो भाई जब पानी होता है, पानी का त्रिज्य संवहन होता है। क्या हो रहा है? त्रिज्य, त्रिज्य संवहन हो रहा है, त्रिज्य संवहन पैरेन्काइमा कोशिकाओं द्वारा, कोशिकाओं के द्वारा होता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको? ये हमारा जाइलम पैरेन्काइमा के बारे में हो गया। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक काम करते हैं, पहले एक शीट जोड़ लेते हैं बीच में। हम खाली शीट यहाँ नहीं, चलो जोड़ लेते हैं यहीं से। कहाँ गई? यहाँ पर। चलो थोड़ा सा क्या है समझ लेते हैं इनको। चलो समझने की कोशिश करते हैं कि क्या बोल रहा है हमसे। तो पहले हम यहाँ पर इस तरीके से चलो लाइनें खींच लेते हैं, ठीक है, लाइनें खींच ली हैं। अब यहाँ पर क्या बात करेंगे, सबसे पहले वाहिनिकाएं, ठीक है, वाहिनिकाएं की बात करते हैं, ठीक। उसके बाद किसकी बात करेंगे हम, वाहिका की बात करेंगे। लो जी, वाहिका की बात कर ली। फिर जाइलम तंतु के बारे में बात करेंगे, जाइलम तंतु, फिर जाइलम पैरेन्काइमा, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। अब जब सबसे पहले हम कोशिका के बारे में बात करते हैं यहाँ पर सबकी, ठीक है, सबकी कोशिकाओं के बारे में हम बात करते हैं। तो सबकी कोशिकाओं के बारे में जब हम बात करते हैं तो ये कैसी होती है, मृत होती है, ठीक है। ये कैसी है, मृत है। ये कैसी है, मृत है। पर ये कैसी है, जीवित है, ठीक, कैसी है, जीवित है। अब अगर हम किसकी बात करते हैं, हम इसकी कोशिका भित्ति की बात करते हैं, कोशिका भित्ति की बात करते हैं। देखो इसको अगर समझ लिया ना आपने इन चीजों में डिफरेंस, तो आप अच्छे तरीके से सब समझ जाओगे, ठीक है। तो कोशिका भित्ति की अगर हम बात करते हैं तो कोशिका भित्ति यहाँ कैसी है, मोटी है। किसकी वजह से भाई, लिग्निन की वजह से, ठीक है, लिग्निन की वजह से मोटी है। यहाँ कैसी है, यहाँ भी सेम हो गया कि मोटी है, किसकी वजह से, लिग्निन की वजह से। ये भी मोटी है लिग्निन की वजह से। ये पतली है क्योंकि इसमें क्या है, सेल्यूलोज है, ठीक है, इसमें क्या है, सेल्यूलोज है। अब अगर हम यहाँ पर आकृति की बात करते हैं कि इसकी आकृति कैसी है, ठीक है, तो आकृति की अगर हम बात करते हैं तो हमने क्या बोला कि यहाँ पर क्या है, लंबी है, नलिकाकार है, नलिकाकार है, ठीक है। अगर हम वाहिका की बात करते हैं तो ये कैसी है, ये है भैया तंतु, तंतु रूपी लंबी संरचना, लंबी संरचना, ठीक है। यहाँ अच्छा गलत हो गया, यहाँ पे ये हमारी होनी थी लंबी और सिलेंड्रिक आकार, ये हमारी थी लंबी और सिलेंड्री सिलेंडराकार, ठीक है। यहां पर ये कहलाएगी तंतु रूपी, तंतु रूपी लंबी संरचना, ठीक है। सेम यहाँ पे भी होगी तंतु रूपी, ठीक। चलो अब अगर हम किसकी बात करते हैं, अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इसके संवहन की बात करते हैं, ठीक है, कि यहाँ संवहन कैसा है। तो संवहन के बारे में अगर हम देखते हैं तो संवहन यहाँ कैसा है, जल का संवहन है, जल संवहन यहाँ पर होता है। यहाँ पर भी क्या है, जल संवहन है। यहाँ पर क्या है, जल के साथ साथ जल प्लस जल संवहन प्लस यांत्रिक यांत्रिक सहारा देते हैं ये, ठीक है, कि भाई जल का संवहन तो हो रहा है लेकिन यांत्रिक सहारा भी दे रहा है। वहीं यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जल का संवहन होता है, जल संवहन, इसके साथ साथ क्या हो रहा है, भोजन संचय हो रहा है, भोजन संचय, ठीक है। तो देखो इसको आप याद कर लो, बहुत अच्छे से ये आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको इजी बनाती हैं चीजें याद रखने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फ्लोएम की, कि फ्लोएम के बारे में क्या बात करनी है अब। तो भैया फ्लोएम क्या है, ये एक ऐसा ऊतक है, ये ऐसा ऊतक है भाई जो पौधों में क्या करता है, जो पौधों में क्या करता है, भोजन, भोजन के संवहन का कार्य, संवहन का कार्य, ठीक है, संवहन का काम करता है। अब मैं कहूँ इसके प्रकार के बारे में, तो भैया इसके चार प्रकार होते हैं, ये चार प्रकार का होता है, चार प्रकार। कौन कौन से चार प्रकार हैं, एक, दो, तीन, चार। चलो देख लेते हैं चार कौन कौन से प्रकार हैं। सबसे पहले क्या आता है हमारे पास, हमने बात करी थी साथी कोशिका, ठीक है, साथी कोशिका, कंपेनियन सेल, ठीक है, सहचर भी जिसको बोलते हैं हम। फिर दूसरी क्या है हमारे पास, चालनी कोशिका, ठीक है। फिर क्या है, फ्लोएम, फ्लोएम पैरेन्काइमा। अभी तक हम जाइलम की बात कर रहे थे, ठीक है, तो जाइलम पैरेन्काइमा था, अब हम फ्लोएम की बात कर रहे हैं, तो फ्लोएम पैरेन्काइमा है और फ्लोएम तंतु, ठीक है। तो ये क्या है, इसके चार प्रकार हैं, ठीक है। इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई है तो हम आगे बढ़ते हैं। आ गई है इतनी बात समझ में ना, ठीक है, कि ये इसके प्रकार हैं जो सबसे पहले हमने अभी देखे थे। कहाँ देखा था, यहाँ पर देखो, दिख रहा है फ्लोएम के बारे में, है ना, ये तो हमने पढ़ लिया है, अब वो पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। चलो फटाफट से इसको भी क्या करते हैं, कवर कर लेते हैं। चलो तो भाई जो साथी कोशिका है, ठीक है, वह चालनी कोशिका प्राय पौधे में भोजन का संग्रहण चारों दिशा में करती हैं, ये दोनों ही चारों दिशाओं में करती हैं। फ्लोएम पैरेन्काइमा भोजन का संचय करती है, फ्लोएम तंतु पौधे को यांत्रिक सहारा देती है, ठीक है। क्योंकि जाइलम व फ्लोएम ऊतक पौधों में भोजन, खनिज लवण, जल का संवहन या संग्रहण करते हैं, इसीलिए इन्हें संवहन ऊतक कहते हैं, जो कि मैंने शुरू में आपको बताया था, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ जाते हैं।
चालनी नलिका, ठीक है। तो चलो चालनी नलिका के बारे में जानते हैं कि क्या जानते हैं इसके बारे में, थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि चालनी नलिका क्या है। ये क्या है भाई, चालनी नलिका के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर तत्व लंबे, कहाँ लिखे, यहीं से लिख देते हैं, चलो, तत्व लंबे, ठीक है, नलिका की तरह, नलिका की तरह, ठीक है, की संरचना, नलिका की तरह की संरचना, लंबवत तथा सहचर कोशिकाओं से जुड़ी हुई होती है, ठीक है, कोशिकाओं से जुड़ी हुई, जुड़ी हुई होती है, ठीक है, क्लियर इतनी बात। चलो दूसरा पॉइंट देखते हैं। दूसरे पॉइंट में भाई कि इनकी अंतः भित्ति जो होती है, इनकी अंतः भित्ति जो होती है वो क्या है, चालनी की तरह छिद्रित होती है, ठीक है, छिद्रित मतलब पोर होते हैं, ठीक है, चालनी की तरह छिद्रित होती है, छिद्रित होती है, ठीक है, जो क्या करती है, चालनी प्लेट बनाती है, जो क्या करती है, चालनी प्लेट बनाती है, ठीक है। चालनी क्या होती है, जो छलनी होती है ना, ये चाय छान लो, आटा छान लो, वैसे वो तरीके की चालनी की तरह छिद्रित यहाँ पे बात चल रही है, ठीक है, ये चालनी प्लेट बनाती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पर कि भाई जब एक परिपक्व चालनी होती है, एक परिपक्व चालनी जो होती है क्या करती है, तत्व में परिधीय, तत्व में परिधीय साइटोप्लाज्म तथा रसधानी, रसधानी होती है, ठीक है, रसधानी होती है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है भाई, लेकिन यहाँ पर केंद्रक नहीं होता है, ठीक है, यहाँ पर केंद्रक नहीं होता है, ठीक। अब चालनी जो होती है, चालनी नली के कार्य जो है, ठीक है, चालनी नली के कार्य क्या है, को इसका चालनी नली का जो कार्य है, इसको ढंग से लिख देती हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो।
चालनी नली का जो कार्य है, अब इनके पास केंद्रक तो है नहीं, तो काम कौन करेगा? तो जो इसके पास क्या है, चालनी नली के चालनी नली के पास क्या होती है, सहचर कोशिकाएं होती हैं, उनके पास केंद्रक होता है। तो ये जो चालनी नली है इसका काम उसका केंद्रक करता है, ठीक है, का कार्य जो है सहचर के, सहचर या फिर साथी कोशिका जो होती हैं उसके केंद्रक द्वारा होता है, केंद्रक द्वारा नियंत्रित होता है, ठीक है। तो इसके बारे में ये सब था। चलो एक डायग्राम बना के इस चीज, जितनी चीजें लिखी है ना एक डायग्राम से मैं आपको समझा देती हूँ कि ठीक है। लो इस तरीके से कुछ ये है, ठीक है। चलो अब मैं कहती हूँ कि ये क्या है हमारी, ये चालनी है, चालनी नलिका है ये हमारी, ठीक है, चालनी नलिका है। अब चालनी नलिका में क्या है कि भाई इस तरीके से प्लेटें हैं, ठीक है, लो जी ऐसे हैं, ठीक, ये प्लेटें हैं। अब यहाँ पर क्या है, केंद्रक है। मैं केंद्रक की बात करूं तो यहाँ पर ये केंद्रक मौजूद है, ठीक है। ये तो हमारी चालनी कोशिका हो गई। ये कौन सी कोशिका है हमारी, सहचर, सहचर कोशिका। अब सहचर कोशिका में ये क्या है हमारा, केंद्रक है, ठीक है। सहचर कोशिका में ये क्या है हमारा, केंद्रक है। और चालनी जो नलिका है, चालनी नलिका में क्या है हमारे पास, ये प्लेट्स होती हैं। ये क्या है, प्लेट्स हैं, ठीक है, ये क्या है, प्लेट है। अब इन प्लेटों के ऊपर क्या होता है, मैंने क्या बताया, छिद्र होते हैं, ऐसे करके, ऐसे करके, ठीक है, ये छिद्र होते हैं, ठीक है। इनको क्या कहते हैं, इनके ऊपर जो छिद्र होते हैं, इन छिद्रों को क्या कहते हैं, इनको कहते हैं चालनी छिद्र, चालनी छिद्र कहते हैं इनको, ठीक है। क्या है ये, ये प्लेट है, प्लेट के ऊपर क्या है, छिद्र है, छिद्र को हमने क्या बोला, चालनी छिद्र बोला हमने, ठीक है। अब मैं कहूं कि यहाँ पर कोई पत्ती है, सपोज करो एक पत्ती इधर है, एक पत्ती इधर है, इसमें क्या है, भोजन है, ठीक है, इसमें क्या है, भोजन है।
पत्ती में। अब ये जो भोजन है ये इन्हीं छिद्रों से होकर, ये इन्हीं छिद्रों से होकर क्या है, पूरे के पूरे पार्ट्स में जाएगा, हर जगह जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर ये होता है कि इनके पास तो केंद्रक नहीं है, इसका जो केंद्रक है वो इसका भी काम करता है और इसका भी। ओके, क्लियर यहाँ तक? चलो अब आती है सहचर कोशिका। तो अगर मैं सहचर कोशिका की बात करती हूँ तो ये विशिष्ट विशिष्ट पैरेन्काइमी कोशिका होती है, विशिष्ट पैरेन्काइमा कोशिका होती है। ठीक, ये क्या करती हैं, ये चालनी नली के तत्वों से सटी रहती हैं, सटी रहती हैं। ठीक है, और जो चालनी नली होती है, ठीक है, चालनी नली के तत्वों से सटी हुई रहती है विशिष्ट कोशिकाएं। ठीक है, अब ये जो चालनी है, ठीक है, ये क्या, चालनी नली तत्व तथा सहचर कोशिका, सहचर कोशिका गर्त क्षेत्र से जुड़ी रहती हैं, जुड़ी रहती हैं। ठीक है, और ये जो क्षेत्र है, क्षेत्र अनुदैर्ध्य भित्तियों के बीच, भित्तियों के बीच में होते हैं। ठीक है, ये क्या होते हैं, अनुदैर्ध्य भित्तियों के बीच में होते हैं। ठीक है, क्लियर यहाँ पे सबको ये है ना, ये हमारा सहचर कोशिका में होता है। ठीक, उफ, और क्या है इसमें, वैसे तो और कुछ नहीं है ज्यादा खास बताने के लिए, क्योंकि हमको आगे चैप्टर में कुछ और चीजें ही पढ़नी है, लेकिन इनके बारे में जानना बहुत जरूरी है, इसीलिए बता रहे हैं। चलो फ्लोएम पैरेन्काइमा पे आ जाते हैं। तो फ्लोएम पैरेन्काइमा पे आके अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, ये लंबी शुंडीय, ठीक है, सिलेंडराकार कोशिका है। ठीक है, यहां पर क्या होता है, सघन साइटोप्लाज्म होता है। यहां क्या है, सघन साइटोप्लाज्म और केंद्रक भी होता है, केंद्रक भी होता है, ठीक है। अब इनके द्वारा कोशिकाओं के बीच में क्या काम होता है, इनके द्वारा, इनके द्वारा कोशिकाओं के बीच, कोशिकाओं के बीच प्लाज्मोडेस्माटा जोड़ होता है, जोड़ होता है, ठीक है। चलो मान लेते हैं। अब ये जो क्या, ये जो फ्लोएम पैरेन्काइमा है, ये क्या करता है, खाद्य पदार्थ जो होते हैं, खाद्य पदार्थ जो होते हैं तथा खाद्य पदार्थ तथा अन्य पदार्थ, अन्य पदार्थों जैसे कि, जैसे रेजिन, ठीक है, रेजिन, लेटेक्स और म्यूसिलेज, म्यूसिलेज संचित करता है, संचित करता है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात कि ये किसमें नहीं होता है, एक बीजपत्री में नहीं होता है। किसमें नहीं होता है ये, कौन सा कलर, हाँ चलो यहाँ लिख लेते हैं। ये एक बीजपत्री, एक बीज पत्री में नहीं होता है, ठीक है। तो ये था हमारा फ्लोएम पैरेन्काइमा के बारे में थोड़ी सी जानकारी, ठीक है। सब कुछ बहुत छोटे-छोटे अक्षरों में बहुत अच्छे तरीके से छोटी-छोटी लाइंस में समझाया गया है, इन चीजों को याद रख लेना। हम्म, अगली क्लास में भी ये काम आएगी, इसीलिए। चलो अब बात करते हैं फ्लोएम तंतु की। तो भाई फ्लोएम तंतु के बारे में हम बात करेंगे तो कैसी है ये, स्क्लेरन, स्क्लेरन, स्क्लेरनकाइमी कोशिका से बनी हुई होती है ये स्क्लेरनकाइमी कोशिका से बनी हुई होती है, बनी हुई होती है, ठीक है, से बनी हुई होती है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर प्रायः अगर मैं बोलूं तो प्रायः प्राथमिक फ्लोएम, प्राथमिक फ्लोएम में नहीं पाए जाते हैं, ये नहीं पाए जाते हैं, पर द्वितीयक में होते हैं, पर द्वितीयक में होते हैं, ठीक है। चलो अब क्या होता है, ये लंबे होते हैं, ये क्या है, लंबे हैं, ठीक है, अशाखित हैं, क्या है ये, अशाखित हैं और नुकीले हैं। नुकीले कैसे, सुई की तरह, जैसे सुई होती है ना, बिल्कुल वैसे, ठीक है। और कोशिका भित्ति यहाँ पर काफी मोटी होती है, अगर मैं आपको बताऊं तो, ठीक है। कोशिका भित्ति कैसी है, काफी मोटी है यहाँ पर, ठीक। तो ये सब था हमारा फ्लोएम तंतु के बारे में, बहुत ही क्या शॉर्ट में सब कुछ कि आपको इजीली याद हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर कंफ्यूजन वाली कोई बात नहीं है, सब कुछ अच्छे से समझना है, याद रखना है, ठीक। और इसी के साथ क्या हो गया भाई, आज का लेक्चर यहाँ खत्म हो गया है, ठीक है। तो आज के लिए बच्चा लोग इतना ही, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि ये सारे के सारे टेक्स्ट आपको अच्छे से याद हो जाएंगे, ताकि आप इनका रिवीजन करते रहें, आप रिवीजन करते रहें ताकि आपको ये याद हो जाए, ठीक है। हाँ, तो इसका रिवीजन करना नहीं भूलना है बिल्कुल भी। चलो फिर अभी मैं जाती हूँ और आती हूँ वापस अगली क्लास में। मिलते हैं आपसे एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए और टाटा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। नहीं कर रहे हैं ना, करना शुरू कर दीजिए, बहुत जरूरी समय आ गया है, ठीक है, तो पढ़ना शुरू कर दो। तो चलो बच्चों, बिना किसी देरी के अपनी क्लास को हम शुरू कर देते हैं। शुरू करने से पहले क्लास को भाई अपने दोस्तों तक शेयर कर दो ताकि वो लोग भी फटाफट से आ जाए और ज्वाइन कर लें क्लास को। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे थे अपने चैप्टर के बारे में। कौन सा था हमारा चैप्टर? पुष्पी पादपों की, पुष्पी पादपों के शरीर के बारे में हम बात कर रहे थे, ठीक है। तो अभी तक हमने बहुत सारी बेसिक चीजें पढ़ी हैं इस चैप्टर में, ठीक है। बहुत सारी बेसिक चीजों को हमने देखा कि ठीक है भाई, कोशिका से ऊतक बन रहे हैं, ऊतक से उसके पार्ट बन रहे हैं, ठीक है, कौन सा ऊतक क्या काम करता है, कौन सा ऊतक कौन से पार्ट के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी चीजें हमने देखी हैं।
लेकिन अब आते हैं हम अपने मेन मुद्दे के ऊपर। हमारा मेन मुद्दा क्या है भाई कि भाई ऊतक तंत्र यानी कि tissue सिस्टम क्या है, तो बेसिकली उसके बारे में आज हम बात करेंगे, ठीक है। तो चलो भाई बिना किसी देरी के शुरू कर देते हैं और ऊतक तंत्र को लेकर आते हैं। तो अगर मैं कहूँ कि ऊतक तंत्र क्या होता है, तो ऊतक तंत्र को हम कह सकते हैं भाई जो पादप, पादप ऊतकों के व्यवस्थित क्रम जो होता है, ये जो क्रम होता है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं ऊतक तंत्र, ठीक है। पादप ऊतकों के व्यवस्थित क्रम को हमने क्या बोला, ऊतक तंत्र यानी कि tissue सिस्टम बोला हमने, ठीक है। चलो अब ये जो होता है tissue सिस्टम, ये तीन तरह का होता है, यानी कि तीन प्रकार का, ठीक है, तीन प्रकार हैं इसके। चलो फटाफट से देख लेते हैं भाई कौन से तीन प्रकार हैं, ठीक है, कौन से तीन प्रकार है इसके, चलो देख लेते हैं। तो मैं कहूं कि भाई पहला प्रकार आपका आता है बाह्य त्वचा, ठीक है, बाह्य, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है। ये क्या है हमारा, ये है हमारा पहला प्रकार। दूसरा प्रकार क्या आता है, भरण ऊतक तंत्र, ठीक है, ये हमारा दूसरा प्रकार है। तीसरे प्रकार की बात करें तो संवहन। संवहन हमने पहले भी सुना था नाम, अगर आपको याद हो तो, अगर आपने ठीक से क्लास को पढ़ा हो तो, भूले नहीं हो तो, याद है? हाँ याद है तो थम्स अप दिखा दो, थम्स अप में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, फ्री का है, फ्री का थम्स अप है भाई, दिखा सकते हो, ठीक है। अगर मैं इसके इंग्लिश में बोलूं तो इसे बोलते हैं एपिथेलियल, एपिथेलियल tissue सिस्टम, ठीक है, एपिथेलियल tissue सिस्टम। अगर यहां बात करती हूं तो इसको कहते हैं ग्राउंड tissue सिस्टम, ठीक है। अब अगर संवहन ऊतक की बात करती हूं तो ये कहलाता है वेस्कुलर, वेस्कुलर tissue सिस्टम, ठीक है। तीनों चीजें क्लियर आपको कि ये इनके नाम है, ये इंग्लिश में नाम है, ये हिंदी में नाम है, ठीक है। अब अगर मैं इनके कामों के बारे में बात करूं तो काम के बारे में कहूंगी तो ये एपिथेलियल बाह्य अपने नाम से बता रहा है, बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचीय है, ठीक है, नहीं हाँ बाह्य त्वचीय, ठीक है। तो ये क्या है, सबसे बाहर वाला हिस्सा है। ये क्या काम करता है, सुरक्षा प्रदान करता है, क्या काम करता है ये? सुरक्षा प्रदान करने का काम करता है। फिर अगर इसकी बात करती हूँ तो ये क्या करता है भाई? यांत्रिक सहारा देता है, यांत्रिक सहारा देने का काम करता है ये, ठीक है। फिर अगर संवहन ऊतक की बात करती हूँ, अगर आपको याद हो तो हमने कहा था कि संवहन ऊतक जल और जो भोजन होता है इन दोनों का क्या करता है? स्थानांतरण करता है एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम जो होते हैं मिलकर संवहन ऊतक बनाने का काम करते हैं ना। तो जाइलम और फ्लोएम क्या करते हैं? जल और पानी को नहीं, पानी और भोजन को क्या करते हैं? एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या लेके जा रहे हैं भाई? पानी और भोजन को, पानी व भोजन को लेके जा रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह पर, ठीक। चलो ये हो गया। अब अगर मैं बोलूं कि ये जो पाद, ये जो है, ठीक है, ऊतक तंत्र है, ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा? सवाल आता है, जल्दी बताओ किसको मालूम है कि ये ऊतक तंत्र आपको कहाँ देखने को मिल सकता है? तो भाई सिंपल से शब्दों में कहूं तो ये ऊतक तंत्र आपको कहाँ देखने को मिलेगा? ये आपको पत्तियों में देखने को मिलेगा, ठीक है, ये आपको पत्तियों में देखने को मिलेगा, जड़ों में देखने को मिल जाएगा और तने में भी मिल जाएगा। इन तीनों में ये आपको बहुत ही आसानी से देखने को मिल सकता है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। चलो यहां तक क्लियर सबको? हाँ, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है जी। अब अगर हम बात करते हैं भैया, ये देखो ऊतक तंत्र जो मैंने मुंह से बोला है अभी, एक एक शब्द यहाँ पर लिखा हुआ है, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं रखना है भाई। पादपों में ऊतक के व्यवस्थित क्रम को हमने क्या बोला? ऊतक तंत्र बोला, ठीक है। अब रचना और स्थिति के आधार पर ऊतक तंत्र के तीन प्रकार होते हैं और वो है भैया अपना बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, भरण अथवा मौलिक ऊतक तंत्र, ठीक है। अरे बाप रे, यहाँ पे गड़बड़ हो गई है, ठीक है, ये यहाँ पे तीसरा है, ठीक है, ये क्या है? ऊतक तंत्र, यहां पर आता है ये, ठीक है। और लास्ट में क्या है? संवहनी ऊतक तंत्र, ठीक है। तो ये हमारे तीन तरीके के ऊतक तंत्र यहाँ पर आ गए हैं। क्लियर सबको? एक एक शब्द वही है जो मैंने अभी पिछले पेज पे लिखा है। हम्म, चलो अब अगर बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र की बात करते हैं, ठीक है, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र की अगर हम बात करते हैं, हाँ जी, तो अगर हम क्या बोलते हैं इसके बाद बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र के बारे में बात करते हैं, तो चलो थोड़ा सा देख लेते हैं कि भाई क्या है। तो अगर इसके बारे में हम बात करते हैं तो हमने क्या बोला, ये हमें कहाँ देखने को मिलेगा? ये हमें देखने को मिलेगा भाई जड़ में, सबसे पहली बात नंबर वन, जड़ में देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। फिर किसमें? आ, पत्ती में देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, और इसके साथ साथ पत्ती के साथ साथ तने में देखने मिल सकते हैं, ठीक है, तने में देखने को मिल सकते हैं, ठीक। उसके बाद क्या बोले हम इसके बारे में, फिर हम दूसरा नंबर पे लिखेंगे भाई ये क्या होते हैं, एक स्तरीय होते हैं, एक स्तर के होते हैं, एक स्तरीय, ठीक है, यानी कि एक परत, एक परत वाले होते हैं ये, ठीक है। अब अगर इनकी कोशिकाओं की हम बात करते हैं कि कोशिका कैसी है, तो जो कोशिका है यहाँ पर, कोशिका कैसी होती है यहाँ पर भाई, लंबी है, ठीक है, इसके साथ साथ कैसी है, सटी हुई है, ठीक है, और क्या है जो अंतरा कोशिका स्थान है, अंतरा कोशिका स्थान है वो यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है, यानी कि कोशिकाओं के बीच में जो खाली स्थान है, स्पेस है खाली, वो यहाँ पर मौजूद नहीं होती है, इसीलिए बोला कि वो सटी हुई होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं नंबर फोर की, तो नंबर फोर भाई यहाँ पर आपको रसधानी देखने को मिलेगी, ठीक है, रसधानी देखने को मिलती है, देखने को मिलती है, ठीक है जी, चलो ठीक है। फिर यहाँ पर आपको क्यूटिकल देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, क्या देखने को मिल गए हैं, क्यूटिकल, क्यूटिकल, ठीक है, क्या होती है, मोम जैसी परत होती है ये, ठीक है, मोम जैसी परत, ठीक है, तो क्यूटिकल की एक परत देखने को मिलती है जो भाई मोम जैसी परत होती है, ठीक है, चलो ये समझ गए हम। तो यहाँ पर ये बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र के बारे में एक छोटा सा क्या था, ओवरव्यू था। चलो सबसे पहले देखते हैं कि हम जड़ की बात करते हैं कि जड़ में क्या होता है। हम्म तो अच्छा, उससे पहले चलो ये समझ लो, ये बोल रहा है कि भाई बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र पौधे का सबसे बाहरी आवरण है। जैसे कि मैंने मैंने आपको बताया ना कि अपने नाम से बता रहा है बाह्य यानी कि बाहर, ठीक है, त्वचीय यानी कि त्वचा, स्किन, ठीक है। तो इसके अंतर्गत बाह्य त्वचा कोशिकाएं, रंध्र तथा बाह्य त्वचीय उपांग मूल जो मूल होते हैं वो सब आते हैं, ठीक है। बाह्य त्वचीय पौधे के भागों की बाहरी त्वचा है, ये भी मैंने बता दिया, सबसे एक्सटर्नल है। इसकी कोशिकाएं लंबी होती हैं और एक दूसरे से सटी हुई होती हैं और एक अखंड सतह बनाती हैं। बाह्य त्वचीय प्राय एकल सतह वाली होती हैं, जो भी मैंने आपको पीछे बताया भी कि एक एक स्तरीय होती है, ठीक है। तो ये इसके बारे में हो गया, ठीक। अब क्या है, बाह्य त्वचा कोशिकाएं क्या होती है, पैरेन्काइमी होती हैं, ठीक है, जिसमें क्या होता है, बहुत कम मात्रा में साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है। ये क्या होती है, पैरेन्काइमा कोशिकाएं हैं ये, और इसमें बहुत कम मात्रा में क्या है, साइटोप्लाज्म है, ठीक है, और कोशिका भित्ति के साथ होता है।
साइटोप्लाज्म होता है लेकिन कोशिका भित्ति के साथ होता है, ठीक। इसमें एक बड़ी रसधानी होती है, ये भी मैंने बताया आपको। बाह्य त्वचा की बाहरी सतह मोम की मोटी परत से ढकी हुई होती है, जिसे हमने क्यूटिकल नाम दिया। जिसको क्या नाम दिया हमने? क्यूटिकल, ठीक। अब क्यूटिकल पानी की हानि को रोकती है, ठीक है। अगर किसी चीज के ऊपर आप मोम लगा दो, उसके ऊपर पानी डाल दो, तो क्या होता है, उसके ऊपर पानी टिकता नहीं है, है ना। बिल्कुल उसी तरीके से पत्ती के ऊपर क्या होती है, सतह होती है, ठीक है, मोम की तरह ये करती है, जो पानी का नुकसान होता है ना होने वाला, उसको रोकती है। मूल में क्यूटिकल नहीं होते हैं, मूल मतलब रूट, रूट में क्यूटिकल्स नहीं होते हैं। रूट में क्यूटिकल होंगे तो भाई क्या होगा, पानी कैसे जाएगा, है ना, उसके शरीर में पानी कैसे जाएगा, तो इसलिए मूल में जरूरी होता है। चलो जी, अब हम सबसे पहले पत्ती की बात करते हैं, पत्ती बाह्य त्वचीय ऊतक के बारे में, ठीक है। तो अगर हम पत्ती की बात करते हैं तो भाई चलो थोड़ा सा डायग्राम देख लेते हैं फिर इसका, ठीक है। हमने बोला ये एक स्तरीय होती है, ठीक है, ये लो जी, ये रहा इसका डायग्राम, ठीक है। इस ये क्या है, ये सबसे बाहरी त्वचा, ठीक है। इसके ऊपर क्या है, इसके ऊपर क्यूटिकल की ये परत है, ये क्या है, क्यूटिकल की परत है इसके ऊपर, ठीक है, क्यूटिकल की परत हो गई। अब इसके ऊपर क्या होते हैं, रंध्र मौजूद होते हैं, ठीक है। इसके ऊपर क्या है, रंध्र मौजूद है, ये ये क्या है, रंध्र, ठीक है, रंध्र मौजूद है। अब रंध्र क्या करेंगे भाई, इनका खेल क्या है, ये क्या करते हैं, ये जो रंध्र होते हैं ये क्या काम करते हैं, वाष्पोत्सर्जन, ठीक है, वाष्पोत्सर्जन क्रिया करते हैं ये रंध्र, ठीक है, और गैसों के विनिमय में मदद करते हैं। जो गैस होती है, गैसों के विनिमय में मदद करते हैं, ठीक है। ये दो चीजें ये काम करते हैं। क्लियर यहाँ पर? चलो यहाँ पर समझ में आ गया है, है ना। अब क्या करना है हमको, चलो सबसे पहले रंध्र की संरचना समझ लेते हैं फिर, कि ठीक है ये जो रंध्र है इसकी संरचना समझते हैं। तो ये बीच में क्या आ गया है आपका, ये है आपका रंध्र, ठीक है। चलो साथ साथ नाम लिखते चलते हैं। ये क्या है, रंध्र है ये। चलो जी ठीक है, रंध्र आ गया ये। अब क्या है रंध्र के बाहर, रंध्र के बाहर आपको क्या देखने को मिलेगा, कोशिकाएं देखने को मिलेंगी कुछ इस तरीके से, ठीक है, कुछ इस तरीके से कोशिकाएं देखने को मिल जाएंगी आपको यहाँ पर। अब ये जो कोशिकाएं होती हैं ये क्या कहलाती हैं, द्वार कोशिकाएं कहलाती हैं। क्या कहलाएंगी ये, द्वार कोशिकाएं, जिनको हम क्या बोलते हैं, जिनको हमने क्या बोला, गार्ड सेल्स बोला। रंध्र को क्या बोला, स्टोमेटा बोला, ठीक है, स्टोमेटा। ये क्या है, गार्ड सेल्स, ठीक है। अब ये जो कोशिकाएं होती हैं, द्वार कोशिका जो गार्ड सेल की तरह काम करती हैं, चौकीदार की तरह काम करती हैं, इनके बाहर भी कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, इसके बाहर भी कोशिकाएं होती हैं। कैसे होती हैं भाई? कुछ इस तरीके से होती हैं, ऐसे करके, ठीक है, इस तरीके से होती हैं, जिनको हम क्या नाम देते हैं? सहायक कोशिका नाम देते हैं, ठीक है। क्या है ये? सहायक कोशिका। नाम से ही पता चल रहा है कि भाई ये हेल्प करने का काम करती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कौन सा कलर उठाया जाए अब, चलो रेड से समझा देते हैं। यहाँ पर क्या होता है, ये जो होती है, ठीक है, ये जो पार्ट होता है, क्या है ये हमारा, ये जो द्वार कोशिका होता है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपका जल के भराव के कारण जब यहाँ पर क्या होता है, जल भर जाता है, तो ये क्या होती है, फूल जाती हैं, ठीक है, ये फूल जाती हैं और इस फूलने के कारण क्या होता है, जब ये फूलती हैं तो ये क्या होती है, खुल जाती हैं, ठीक है, ये खुल जाती हैं और खुलने से क्या होगा, खुलने से यहाँ पर वाष्पोत्सर्जन क्रिया होगी, ठीक है, वाष्पोत्सर्जन क्रिया होगी इनके खुलने से। वहीं अगर मैं बोलूं कि जब क्या होता है, इसमें जो अंदर पानी होता है वो सूख जाता है, खत्म हो जाता है, तब क्या होता है, ये जो होती हैं कोशिकाएं सिकुड़ जाती हैं। अभी कैसी है, बीन शेप में है, ठीक है, फिर ये सिकुड़ जाएंगी। तो देखो बताती हूँ कि सिकुड़ती है तो कैसी दिखती है ये कोशिकाएं। देखो कि ये क्या हमारा रंध्र है बीच में इस तरीके से, ठीक है। अब जब मैं कह रही हूँ कि ये सिकुड़ जा रही है, ठीक है, ये सिकुड़ रही हैं तो सिकुड़ेंगी कैसे, डम्बल शेप में ऐसे करके, ठीक है, इस तरीके से डम्बल शेप में बन जाती है, करेक्ट, ये डम्बल शेप में इस तरीके से आ जाती हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जब जो है, क्या बोल सकते हैं, जब यहाँ पर पानी है तो क्या हो रहा है, ये फूली हुई है और यहाँ पे क्या हो रहा है, वाष्पोत्सर्जन की क्रिया हो रही है, ठीक है। जब यहाँ से पानी निकल जाएगा, पानी है तो ये बीन शेप में बन जाएगी, और जब पानी निकल गया है तो ये सिकुड़ जाएगी और डम्बल शेप बनाएगी। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जो द्विबीजपत्री पादप होते हैं, ठीक है, उनमें द्वार कोशिकाएं कैसी होती है, सेम के समान होती है द्विबीजपत्री में, और एक बीजपत्री में कैसी होती है, डम्बल में। ये क्या है, एक बीजपत्री, ठीक है, ये क्या है, एक बीजपत्री, और ये क्या है, द्विबीजपत्री, ठीक है, ये है ठीक है, यहाँ पर ये है इस तरीके से। क्लियर यहाँ पे सबको? मुझे नहीं लगता कि बिल्कुल भी यहाँ पे कोई डाउट होना चाहिए, बहुत आसान से डायग्राम से ये चीजें मैंने आपको यहाँ पर समझा दी हैं। ठीक है, चलो ये क्या है देखो, ये वही है जो मैंने अभी आपको बताया कि रंध्र ऐसी रचनाएं हैं जो पत्तियों को बाह्य त्वचा, पत्तियों की बाह्य त्वचा पर होती हैं। रंध्र क्या करता है? वाष्पोत्सर्जन तथा गैसों के विनियम को नियमित करता है। ठीक है, प्रत्येक रंध्र में क्या होते हैं? दो सेम के आकार की दो कोशिकाएं होती हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं? द्वार कोशिका। ठीक है, यानी कि गार्ड सेल बोलते हैं इनको। क्या बोला हमने इनको? गार्ड सेल। ठीक है, घास में द्वार कोशिकाएं डंबलाकार होती हैं, यानी कि वो एक बीज पत्री होती है। ठीक है, द्वार कोशिका की बाहरी भित्ति तथा आंतरिक भित्ति मोटी होती है। द्वार कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट होता है और ये रंध्र के खुलने तथा बंद होने के क्रम को नियमित करता है। ठीक, ये सारी बातें मैंने अभी यहाँ आपको पीछे बताई हैं। चलो आगे आते हैं, जड़ के बारे में बात करते हैं। जड़ भी तो है भाई, उसको भी देखना जरूरी है, क्या पता वो नाराज हो जाए वरना। चलो जी, जड़ के बारे में बात करते हैं। तो हमें मालूम है ये एक स्तरीय है। ठीक है, ये हमारी जड़ यहाँ पर आ गई है। अब जड़ में क्या होता है, हमने बोला कि एक स्तरीय होता है, एक परतीय होती है, लेकिन जड़ में क्या होता है, क्यूटिकल नहीं होते हैं। जड़ में क्या है, जो क्यूटिकल है, ठीक है, ये क्यूटिकल नहीं होते हैं जड़ में, नहीं होते हैं। ध्यान देना है ना, जड़ में क्या है, क्यूटिकल नहीं होते हैं, बल्कि यहाँ पर मूल रोम होते हैं। ठीक है, मूल रोम की संरचना कैसी है, ऐसी, ऐसे क्या होते हैं यहाँ पर, मूल रोम होते हैं। क्या कहलाए ये, मूल रोम, यानी कि हमने क्या बोला इनको, रूट हेयर, रूट हेयर, ठीक है, रूट हेयर कहलाए। ये क्या करते हैं, ये काम करते हैं भाई, जो जल होता है ना, जल के अवशोषण का काम करते हैं, जल के अवशोषण का काम करते हैं ये। ठीक है, चलो ये हमारे जड़ के बारे में हो गया है, इतना ही है बस जानने लायक, वो जान लीजिए। ठीक है, इससे ज्यादा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। क्लियर? ये देखो, ये जल के बारे में, जड़ के बारे में बता दिया है कि भाई बाह्य त्वची की कोशिकाएं अनेक, तो कोशिकाओं पर अनेक रोम होते हैं, यानी बालों जैसी संरचनाएं होती हैं, इन्हें मूल रोम कहते हैं, मूल रोम कहते हैं। ये बाह्य त्वचीय की कोशिकाएं, कोशिकाओं का एक कोशिकीय दीर्घीकरण स्वरूप होता है, हुँ? जो जल एवं खनिज तत्वों के अवशोषण में सहायता करता है, जो मैंने अभी आपको जैसे कि बताया। तने पर पाए जाने वाले ये बाह्य बाह्य त्वचीय रोम त्वचा रोम कहलाते हैं। ठीक है, ये तने के बारे में है जो मैं आगे आपको बताऊंगी अभी, तने के बारे में, इसके बारे में। ठीक है, कि प्ररोह तंत्र में ये त्वचा रोम बहुकोशिकीय होते हैं। अगर हम तने की बात करते हैं तो पहले एक बार तने को समझ लेते हैं, उसके बाद ही देखेंगे कि क्या सीन है यहाँ पर। तो अगर तने की बात करते हैं तो मैंने पहले ही बताया कि ये क्या है भाई, ये लो जी, ये आ गया हमारा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमें मालूम है एक स्तर होता है, ठीक है। अब यहाँ पर कोशिकाएं क्या है, सटी हुई है, जैसे कि हमने बात करी थी, यहाँ पर सटी हुई कोशिकाएं हैं, ठीक है, और यहाँ पर क्यूटिकल होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बात करते हैं, यहाँ पर क्या होता, यहाँ पर क्या होता है, इसकी बाह्य जो बाह्य त्वचीय जो जगह है, ठीक है, जो एपिथेलियल tissue है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कुछ रोम बनने लगते हैं। कैसे, ऐसे करके, ऐसे करके रोम बनने लगते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसमें क्या होते हैं, रोम होते हैं यहाँ पर, ठीक है, कोशिकाएं सटी हुई हैं। तो ये जो रोम यहाँ बन रहे हैं, ये क्या कहते हैं इनको, हम इनको बोलते हैं त्वचा रोम, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, टाइकोम्स, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये बहुकोशिकीय होते हैं। क्या होते हैं ये, बहुकोशिकीय, बहुकोशिकीय होते हैं। और यहाँ पे ये क्या काम करते हैं, कार्य की बात करें तो ये स्रावण करते हैं, स्रावण का काम करते हैं ये, ठीक है, याद रखना इसको। तो ये हमारे तने के बारे में था। तो तने के बारे में जान लो कि भाई तने पर पाए जाने वाले ये बाह्य बाह्य त्वचीय रोम त्वचा रोम कहलाते हैं और प्ररोह तंत्र में ये त्वचा रोम बहुकोशिकीय होते हैं, ठीक है। ये शाखित या अशाखित तथा कोमल या नरम हो सकते हैं, ये स्रावित हो सकते हैं और ये वाष्पोत्सर्जन से होने वाले जल की हानि को रोकने का काम करते हैं। हमने बात करी थी पादप ऊतक तंत्र के बारे में, ठीक है, हम ये बात कर रहे थे पादप ऊतक तंत्र के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है, प्लांट tissue सिस्टम के बारे में हम बात कर रहे थे, ठीक है। जहां पर हमने क्या बात करी थी, यहाँ पर हमने बात करी थी जड़ के बारे में, ठीक है, तने के बारे में और इसके साथ साथ पत्ती के बारे में बात करी थी, ठीक है, कि यहाँ पर पाया जाता है। अब यहाँ पर हमने क्या देखा था, यहाँ पर हमने देखा था कि भाई यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारे पास बाह्य त्वचीय क्या है, हमारे पास बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र मौजूद है, ठीक है, ये कहा था हमने, ठीक, कि इन चीजों में जड़, तने और पत्ती में हमने ये ये चीजें देखनी है। हम्म, दूसरा क्या देखा था हमने कि भाई हमने कहा था क्या है ये भरण ऊतक तंत्र, ठीक है, और तीसरा क्या बोला था हमने, संवहन संवहन ऊतक तंत्र, ठीक है, कि भाई हमने कहा था तीन प्रकार के होते हैं और यहाँ पर हमने सबसे पहले कवर किया था अपना बाह्य ऊतक तंत्र को कवर किया था, ठीक है। इसके बारे में हमने सारी डिटेल से चर्चा कर ली थी, बहुत सारी बातें कर ली थी। लेकिन आज हमको क्या बात करनी है, आज हम बात करेंगे भरण ऊतक तंत्र के बारे में बात करेंगे कि भाई एक अगर हम जड़ की बात करते हैं, पत्ती की बात करते हैं या फिर हम तने की बात करते हैं, तो एपिथेलियल जो लेयर होती है यानी कि बाह्य त्वचीय जो होती है सबसे बाहर होती है। उसके बाद क्या पाई जाती है, उसके बाद पाई जाती है हमारी भरण ऊतक तंत्र। हमने क्या बात करी थी कि ये सिर्फ एक परत होती है, एक लेयर होती है, लेकिन ये जो भरण ऊतक तंत्र है ना, ये दो तीन चार लेयर में पाई जाती है, ठीक है। तो चलो फटाफट से देखते हैं कि भाई आज हमको क्या कवर करना है। आज हमको बात करनी है भरण ऊतक तंत्र के बारे में और जानेंगे संवहन ऊतक तंत्र के बारे में उसके बाद में, ठीक है। चलो सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं भरण ऊतक तंत्र के बारे में, ठीक। अब अगर मैं बोलूं, चलो इसी कलर से कर लेते हैं कि भाई ठीक है, हमने क्या बोला था कि अगर सबसे पहले हमने बाह्य ऊतक तंत्र की बात करी थी, ठीक है, कि बाह्य ऊतक तंत्र में हमने क्या देखा था, हमने यहाँ पर जड़, तना और पत्ती देखा था। तो ये रहा हमारा जड़, ठीक है, जड़ ये रहा, तना ये रहा, ठीक है, और ये रहा आपका पत्ती, ठीक है, ये रहा आपका पत्ती। अब यहाँ पर अगर मैं एक डायग्राम बना दूं, ठीक है, एक परत बनाती हूँ, तो मैंने क्या बोला कि एक बाहर की परत जो होती है सब में बराबर होती है, एक परत ही होती है सब, ठीक है। तो लो भाई, ये सारी की सारी क्या है, एक परत है, ठीक है, सब एक परत में मौजूद है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, अगर मैं बात जो है किसकी करती हूँ, जड़ की करती हूँ, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भाई क्या मोल, हम्म, मोल रोम, इस तरीके से मोल रोम पाए जाते हैं। यहाँ पर मोल या मूल रोम, रोम, हम्म, फिर से गलत लिख दिया, रोम कहाँ गया, पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखने को मिलेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ इसकी बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर क्यूटिकल, ठीक है, क्यूटिकल की लेयर पाई जाती है, पाई जाती है, ठीक है। यहाँ पर क्यूटिकल की लेयर पाई जाती है जो क्या काम करती है भाई, तो यहाँ पर जो जल है उसकी होने वाली हानि को रोकती है, होने वाले वाली हानि को रोकती है, ठीक है। क्यूटिकल की लेयर ये काम करती है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होते हैं, यहाँ पर त्वचा रोम दिखते हैं। यहाँ पर क्या पाए जाते हैं, त्वचा रोम पाए जाते हैं, ठीक है। त्वचा रोम कैसे होते हैं ये, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से होते हैं। पत्ती की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, क्यूटिकल तो होता ही होता है, क्यूटिकल तो होगी ही यहाँ पर, इसके साथ साथ क्या होगी, प्लस यहाँ पर रंध्र यानी कि स्टोमेटा भी पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाए जाते हैं, रंध्र, जिनको हम क्या कहते हैं, स्टोमेटा भी पाए जाते हैं, ठीक है, या मिलते हैं, ठीक है। चलो अब इनका क्या काम है, इनका काम है भाई जो वातफोर्स, एक मिनट रुको, अरे आजा, किससे लिखे, किससे, चलो इनका क्या काम है, वाष्पोत, वाष्पोत्सर्जन की जो क्रिया होती है प्लस गैसों का विनियम, ये दो काम होता है, ठीक है, गैसों का विनियम। इसका क्या काम होता है यहाँ पर, यहाँ पर भाई क्या होता है, जल व खनिज, ठीक है, जल व खनिज लवण जो होते हैं उनका क्या होता है, क्या करते हैं, अवशोषण करता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर अगर मैं बोलूं कि भाई सबसे पहला वाला जो हमारा है वो क्या है, हाँ ये जो है ये एक परत है और ये किन में देखने को मिलता है, ये हमें देखने को मिलेंगे एक कोशिकीय में, एक कोशिकीय, एक कोशिकीय में देखने को मिलते हैं। इनकी बात करते हैं तो ये हमको बहुकोशिकीय में देखने को मिलते हैं, बहुकोशिकीय, ठीक है। चलो ये इसके बारे में था। हम्म, तो इतना सबको क्लियर था जो हमने लास्ट क्लास में बात कर ली थी। अब आगे चलते हैं, आगे चल के किसकी बात करते हैं हम, अब बात करते हैं भरण अथवा मौलिक ऊतक तंत्र की, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं। ओके चलो इसके बारे में बात कर लेते हैं। हम, हम, कौन सा कलर उठाते हैं, चलो व्हाइट उठा लेते हैं, ठीक है। चलो इसको हम और क्या बोलते हैं, भरण अथवा मौ-, इसको मौलिक को, इसको हम और कहते हैं ग्राउंड tissue सिस्टम, ठीक है, क्या बोला हमने इसको? Ground tissue system. अब ये जो है जीटीएस, ये भी किसमें पाया जाता है? जड़ में भी मिलेगा, तने में भी मिलेगा और पत्ती में भी मिलेगा। समझ में आई? ठीक है, जिस तरीके से जो बाह्य त्वचीय थी उसी तरीके से ये जो भरण है ये भी आपको तीनों चीजों में देखने को मिलेगा, लेकिन जो बाह्य त्वचा ऊतक तंत्र था उसके बाद इसका नंबर आएगा। वो किसमें था? एक परत में पाया जा रहा था। ये कितनी परतों में? दो में, तीन में, चार परतों में पाया जा रहा है। ठीक है, तो इसके बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये किसमें पाया जा रहा है? ये पाया जाता है भाई दो, तीन, चार परतों में मिलता है। ठीक है, या कह सकते हैं दो से ज्यादा परतों में मिलता है। ठीक है, या फिर दो से ज्यादा बोल सकते हो, ज्यादा परतों में। ठीक है, अब अगर मैं कहूं कि यहाँ पर एक जड़ का हम जब जड़ की बात कर रहे हैं सबसे पहले, तो जड़ का जब हम अनुप्रस्थ काट करेंगे, ठीक है, तो चलो देख लेते हैं थोड़ा सा कि भाई ये जड़ है, इस जड़ का मैं क्या कर रही हूँ, अनुप्रस्थ काट कर रही हूँ। ठीक है, इसका अनुप्रस्थ काट करूंगी तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा? सबसे पहले मुझे यहाँ पे बाह्य क्या मिलेगा? बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ये रहा हमारा। ठीक है, लो जी, ये हमारा क्या है? बाह्य ऊतक तंत्र लिख देती हूँ, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र। ठीक है, ये सबसे बाहर हमको ये देखने को मिलता है। इसके बाहर क्या देखने को मिलता है? नहीं, इसके अंदर क्या देखने को मिलता है? इसके अंदर आपको यही भरण ऊतक तंत्र देखने को मिलेगा। ठीक है, देखो कैसे मिलेगा, दूसरा कलर रेड कलर से बना लेते हैं। ठीक है, इसकी कई सारी लेयर्स मिल जाएंगी। एक लेयर ये हो गई है आपकी। देखो इन चीजों को ना बहुत अच्छे से समझ लेना बेटा, नहीं समझोगे ना तो बहुत दिक्कत होने वाली है। ठीक है, एक लेयर ये हो गई। हमने क्या बोला, दो तीन चार, यानी कि दो से ज्यादा जो लेयर्स होती हैं, परत होती है वहां। तो पहली लेयर ये हो गई हमारी, दूसरी लेयर बना देती हूँ, ये लो दूसरी लेयर ये हो गई है हमारी। ठीक है, बहुत इजी, आसान से आसान से शब्दों में है, कंफ्यूजन बिल्कुल मत रखना। ठीक है, चलो दूसरी लेयर ये हो गई। ठीक, फिर अगर मैं बोलूं कि चलो तीसरी लेयर भी है यहाँ पे, तो लो भैया मैं तीसरी लेयर भी बना देती हूँ, ये लो तीसरी लेयर भी आ गई है यहाँ पर। ठीक है, ये तीसरी लेयर में। अब ये जो मैंने तीन अलग अलग लेयर्स बनाई है, ये तीनों किसमें आ गई है हमारी? ये तीनों की तीनों हमारी आ गई हैं, एक, दो और ये तीन। ये जो तीनों हैं ग्रीन, ब्लू और रेड, ये जो तीनों परत हैं, ये तीनों परत क्या है हमारी? ये है हमारी भरण ऊतक तंत्र। ये क्या होती है? अलग अलग कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। ये क्या है? अलग अलग कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ होता है, ठीक है। चलो अब इसके अंदर सबसे, इसके सबसे अंदर क्या पाया जाता है? यहाँ पर ये कहीं संवहन ऊतक पाया जाता है, ठीक है। क्या पाया जा रहा है? संवहन ऊतक। यहाँ पर आपको कॉर्टेक्स भी देखने को मिलेगा, ठीक है, और उसके साथ साथ परिरंभ मज्जा भी देखने को मिल जाएगी यहाँ पर, ठीक। यहाँ पर आपको ये सब चीजें देखने को मिल जाएंगी, ठीक है ना। तो मुझे लगता है कि यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया है ये सारी चीजें, ठीक, कि भैया ये क्या है, हमारा एक जड़ का अनुप्रस्थ काट है। हमने यहाँ पर बात करी है जड़ के अनुप्रस्थ काट की बात करी है। अगर यहाँ पर हम इसकी परतों की बात करते हैं, यहाँ पर हम इसकी परतों की बात करते हैं तो कौन सी परत आ सकती है यहाँ पर? तो यहाँ पर आ सकती है भाई आपकी कौन सी? हम्म, सबसे पहले तो क्या आता है अपने पास हमेशा की तरह, सबसे पहले हमारे पास आता है पैरन, पैरेन्काइमा या पैरेन्काइमा, ठीक है। दूसरा क्या आ गया आपके पास? दूसरा आ गया आपका कॉलेनकाइमा, ठीक है। और तीसरा आ गया आपके पास स्क्लेरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। तो ये क्या है, ये परत जो होती है ये परत किसी की भी हो सकती है, यहाँ पर पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कोई सी भी, ठीक है। तो वैसे तो यहाँ सबकी सब है, पर किसी की भी हो सकती है। चलो लगता है मुझे कि ये चीज आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी, ठीक है, कि यहाँ पर हमने एक जड़ के अनुप्रस्थ काट की बात करी है, ठीक है। ये तीनों चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। हम्म, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, हम्म, ठीक है, तो चलो एक बार इसको जान लेते हैं कि इसको जानने से पहले थोड़ा सा क्या करते हैं कि भाई हम इसके डायग्राम को समझते हैं। हाँ देखो मैंने बताया ना तीनों चीजें यहाँ पर हैं, ये देखो तीनों चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं। चलो ठीक है, अच्छा पहले टेक्स्ट समझ लो, फिर इसका मैं आपको डायग्राम समझाती हूँ। हम्म, ठीक है, चलो। बाह्य त्वचा और तथा संवहन बंडल के अतिरिक्त सभी ऊतक भरण ऊतक होते हैं, इन दोनों को छोड़ के, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करती हूँ कि ये बाह्य त्वचा, बाह्य, बाह्य त्वचीय ऊतक और दूसरा ये संवहन ऊतक, इसके अलावा यहाँ पर जो भी मौजूद है वो सब क्या है, वो सब के सब क्या है भाई, भरण ऊतक है, ठीक है। इसमें सरल ऊतक जैसे कि पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा होते हैं। देखो मैंने यहाँ समझाया है, है ना। प्राथमिक तने में पैरेन्काइमा कोशिकाएं प्रायः वल्कुट यानी कि कॉर्टेक्स, परिरंभ, पिथ तथा मज्जीकरण में होती हैं। हम्म, पत्तियों में भरण ऊतक पतली भित्ति वाले तथा क्लोरोप्लास्ट युक्त होते हैं और इसमें पर्ण मध्योतक यानी कि मीजोफिल इन्हें कहते हैं, ठीक है। चलो इसको मैं एक डायग्राम से आपको समझा देती हूँ कि भाई हमें मालूम है सबसे बाहर क्या होता है, बाह्य, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र होता है, ठीक है। चलो इसको बनाते हैं, ये लो जी, लो ये आ गया हमारा, ठीक है। साथ साथ नाम लिखते जाते हैं, अगर साथ साथ बनाओगे तो जल्दी और आसानी से समझ में आएगा, ये बातें करते रहोगे तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा और हमेशा की तरह फिर एरोप्लेन उड़ जाएगा और बोलोगे कुछ पल्ले नहीं पड़ा। तो बेटर है कि साथ साथ पढ़ो, ध्यान लगाओ। हम्म, तो सबसे बाहर ये क्या है हमारी बाह्य त्वचीय ऊतक, ठीक है। सबसे बाहर क्या है, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है, ये आ जाता है हमारे पास। चलो इसके बाद मैं कौन सी लेयर बनाती हूँ, दूसरा कलर उठाती हूँ। तो भाई इसके बाद हमने क्या बोला कि जितनी लेयर आएंगी किसकी आएंगी, भरण ऊतक तंत्र की, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको बना सकते हैं कि सबसे पहले ये वाली लेयर, अरे दूसरा कलर उठाना था, चलो सबसे पहले जो लेयर आएगी यहाँ पर वो इस तरीके से आएगी, ठीक है। लो ये क्या होगी, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे भाई हम पैरेन्काइमा, ठीक है। कौन सी है ये, ये हमारी पैरेन्काइमा, ठीक है। इस पैरेन्काइमा में हमने क्या बोला कि भाई इसके अंदर क्या पाए जाते हैं, कौन सा कलर, चलो व्हाइट से उठा लेते हैं। इसके अंदर अंतरकोशिकीय स्थान होता है, ठीक है। इसको लिख दूंगी अच्छा बाद में, पहले इसको समझ लो। तो इसके अंदर क्या है, नहीं एक मिनट रुको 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 रुको, इसके अंदर हाँ अंतरकोशिकीय स्थान, देखो इस तरीके से, यानी कि इनके बीच में क्या है, जगह है, ठीक है। इस तरीके से इनके बीच में क्या है, जगह मौजूद है, ठीक है। तो ये क्या है, इनके बीच में लिख देती हूँ, देखो अंतरकोशिकीय स्थान, अंतरकोशिकीय स्थान पाया जाता है इसके अंदर, ठीक है, स्थान पाया जाता है। इसके बाद क्या मिलेगा आपको यहाँ पे देखने के लिए, इसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा भाई, क्या देखने को मिलेगा, स्क्लेरेन्काइमा देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर स्क्लेरेन्काइमा है तो मतलब कि कोई भी क्या है, अंतरकोशिकीय स्थान यहाँ पर मौजूद नहीं है, स्पेस बिल्कुल नहीं देना है यहाँ पर, बिल्कुल भी नहीं, चिपके चिपके, ठीक है, इस तरीके से ध्यान रखना। लो ये क्या है हमारा स्क्लेरेन्काइमा, लिख देती हूँ, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा स्क्लेरेन्काइमा, यहाँ पर कोई भी अंतरकोशिकीय स्थान मौजूद नहीं है। इसके बाद कौन सी लेयर आ जाएगी हमारे पास, हाँ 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 कौन सा रेड कलर उठाएंगे क्या, चलो इसके बाद लेयर आती है स्क्लेरेन्काइमा की, ठीक है। नहीं आ, ये क्या था हमारा, कॉलन काइमा था, सॉरी कॉलन काइमा, ठीक है।
ये क्या था हमारे पास? कॉलन, कॉलन काइमा, ठीक है। इसके बाद क्या आएगा? स्क्लेरेन्काइमा आएगा। तो कौन सा कलर उठाया था हमने? चलो रेड उठाते हैं कि यहाँ पर स्क्लेरेन्काइमा की परत आ जाएगी इस तरीके से। ये आ गई हमारे स्क्लेरेन्काइमा की लेयर, इसको लिख देते हैं। ये लेयर किसकी है? स्क्लेरन, स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है, इसकी लेयर आ जाएगी हमारे पास। अब इसके बाद क्या आता है? इसके बाद हमारा आता है संवहन ऊतक, ठीक है, जहां पर जो हम क्या बोलते हैं, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है। इसके बाद यहां पर हमारा आता है जाइलम और फ्लोएम। तो यहां पर ये जो हमने बात करी है, मुझे लगता है कि इस डायग्राम से आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए कि मैं आपको क्या समझाना चाह रही हूँ कि सबसे बाहर क्या होता है, बाह्य त्वचा, ठीक है, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, फिर हमारा ये पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा की लेयर आ जाती है, फिर हमारा जाइलम फ्लोएम आता है, ठीक है। और जाइलम, जाइलम फ्लोएम से क्या बनता है? संवहन ऊतक बनता है, ठीक है। तो तीनों चीजें यहाँ पर मैंने आपको समझा दी है। हम्म? तो ये जितना भी हिस्सा होता है, देखो एक चीज और समझो कि ये वाला, ये तीनों चीजें जितनी भी है यहाँ पर, ये क्या है हमारा भरण ऊतक तंत्र कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाया ये? भरण ऊतक तंत्र कहलाया। कोई कंफ्यूजन नहीं है। देखो बहुत आसान शब्दों में है, अच्छे से समझोगे तो समझ में आ जाएगा, नहीं समझोगे नहीं आएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं भाई संवहनी ऊतक तंत्र के बारे में, ठीक है। हमने कहाँ बताया संवहनी ऊतक तंत्र? इधर कहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या आता है, जाइलम और फ्लोएम आता है, और जाइलम और फ्लोएम बनके मिलके क्या बनाते हैं, संवहनी ऊतक तंत्र बनाते हैं, ठीक है। तो अब हम इसके बारे में बात करेंगे। तो भाई अगर हम इसके बारे में बात करें तो सबसे पहले जानना जरूरी है कि क्या जानना जरूरी है जाइलम और फ्लोएम के बारे में। तो अगर मैं यहाँ पर लिख देती हूँ जाइलम, ठीक है, ये रहा हमारा जाइलम, ठीक, और इधर क्या है, फ्लोएम। तो मैं कहूं कि भाई अगर जाइलम और फ्लोएम की बात करती हूँ तो यहाँ पर क्या होता है, इसकी स्थिति के हिसाब से, किसके हिसाब से, स्थिति के हिसाब से, हम्म, हाँ, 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 कौन सा कलर लिया था, चलो ये उठा लेते हैं, व्हाइट, व्हाइट नहीं रेड उठा लेते हैं, चलो ठीक है। इसकी क्या है, स्थिति के अनुसार स्थिति के अनुसार क्या है, ये दो तरीके का होता है, ठीक है, दो टाइप का होता है संवहन ऊतक भाई, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है। अगर मैं जाइलम की बात करती हूँ तो जाइलम क्या है भैया, फिर से दो तरीके का होता है, ठीक है, फिर से दो तरीके का है ये। तो भाई यहाँ पर नहीं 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 नहीं, रुको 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 रुको, चलो अब अगर हम सबसे पहले बात करते हैं जाइलम की, यहाँ पे समझो, क्योंकि ऐसे क्या हो जाएगा ना, कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, तो बेटर है कि पहले जाइलम समझो फिर फ्लोएम समझना। तो मैं सबसे पहले जाइलम समझाती हूँ आपको, ठीक है। जाइलम की बात करते हैं। अब जाइलम क्या होता है, ये दो प्रकार का होता है। अगर वो दोनों चीजें एक साथ समझाऊंगी तो बिल्कुल कंफ्यूजन में आ जाओगे। जाइलम क्या है हमारा, दो प्रकार का है, ठीक। कौन सा है दो प्रकार? पहला आ गया प्रोटो, प्रोटो जाइलम, ठीक है, पहला आ गया प्रोटोजाइलम और दूसरा क्या आ गया, दूसरा आ गया आपका मेटाजाइलम, मेटाजाइलम आ गया दूसरा हमारे पास, ठीक है। ये दो चीजें आ गई। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि प्रोटो का मतलब होता है पहले, ठीक है, कि अगर मैं प्रोटो का मतलब लेती हूँ यहाँ पर, इसका मतलब होता है पहले, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो ये प्रोटोजाइलम बनता है वो मेटाजाइलम से पहले बनता है, ठीक है। और क्या होता है कि ये जो प्रोटोजाइलम होता है ना, ये आकृति में क्या होता है, बड़ा होता है। ये आकृति में कैसा है, आकृति में बड़ा होता है, ठीक है, किससे, मेटाजाइलम से, ठीक है। तो मेटाजाइलम आकृति में कैसा है, आकृति में छोटा है, ठीक है। डायग्राम दिखा देते हैं, चलो बना के। ये लो जी, कि ये कैसा है, आकृति में बड़ा हो गया है, ये आकृति में छोटा हो गया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमने बोल दिया है कि भाई प्रोटो का मतलब होता है पहले बनना, ठीक है, तो ये पहले बनेगा और ये बाद में बनेगा, ठीक है। चलो ओके, अब इसके हिसाब से भी हम आगे बढ़े तो हम भाई क्या बोल सकते हैं कि जाइलम की कौन सी स्थिति है, इसके आधार पे इसको दो भागों में बांटा है जाइलम की स्थिति के हिसाब से, ठीक है। कौन से दो भाग हैं, पहला आ गया आपका कौन सा आ गया, एंडार्क, है ना, पहला आ गया आपका एंडार्क और दूसरा क्या आ गया आपका एक्सार्क। अब देखो मतलब समझो, एंड मतलब अंदर, ठीक है, और एक्स मतलब बाहर, है ना। तो यहाँ पर इससे समझो, एंडार्क मतलब अंदर की तरफ, एक्सार्क मतलब बाहर की तरफ। तो यहाँ पर ये दोनों चीजें अच्छे तरीके से याद रखनी है, ठीक। चलो इसको एक डायग्राम से समझ लेते हैं कि एंडार्क और एक्सार्क में क्या मतलब समझाना चाहती हूँ। तो अगर मैं एंडार्क की बात करती हूँ तो देखो एंडार्क में क्या बनेगा, ये लो एंडार्क बनाते हैं हम, ये रहा, ठीक है। यहाँ पर इसकी क्या कंडीशन दिखा रहे हैं हम। तो एंडार्क में क्या बोला मैंने कि भाई अंदर की तरफ, ठीक है, एन ई एन अंदर एन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये इस तरीके से सिचुएशन यहाँ पे मौजूद होगी। ये क्या है हमारा बाहर जो मैंने बनाया है प्रोटोजाइलम, ठीक है, लिख देती हूँ, ये क्या है प्रोटोजाइलम, ठीक। अब ये जो प्रोटोजाइलम है ये क्या है, बाहर की तरफ आएगा, ठीक है, ये क्या आएगा बाहर की तरफ, और अंदर की तरफ क्या होगा, इसमें अंदर की तरफ क्या है, ये आकृति बनती चली जाएगी। मतलब कैसे बनेगी, फिर ये क्या आ गया आपका इस तरीके से मेटाजाइलम आ जाएगा ऐसे, ठीक है। ये क्या आ गया आपका मेटाजाइलम, मेटाजाइलम, मेटाजाइलम आ जाएगा, ठीक है। अंदर की ओर वृद्धि करेगा कि सबसे बाहर प्रोटोजाइलम बनेगा, फिर अपना ये मेटाजाइलम इस तरीके से अंदर की ओर जाता जाएगा। वहीं अगर मैं इसको आपको क्या एक्सार्क के उसमें समझाऊं, ठीक है, लो एक्सार्क यहाँ बना के समझा देती हूँ, ये लो, ये क्या हमारा एक्सार्क हो गया। यहाँ पर क्या होता है, ये जो मेटाजाइलम है, मेटाजाइलम हमने इससे बनाया था ना, तो मेटाजाइलम हम इसको यहाँ दिखाते हैं। ये क्या है, यहाँ पर क्या है, ये मेटाजाइलम की सबसे यहाँ पर क्या है, मेटाजाइलम कैसा बनेगा, मेटाजाइलम हम्म इस तरीके से ऐसे, ठीक है। ये हमारा क्या आ गया, मेटाजाइलम आ गया। इसको लिख देते हैं, ये क्या है, मेटाजाइलम, मेटाजाइलम, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या बोला कि ये तो मेटाजाइलम है, ठीक। अब मेटाजाइलम यहाँ पर पहले आ रहा है, है ना, और प्रोटोजाइलम कहाँ आएगा, यहाँ पर आएगा। ये क्या है, प्रोटोजाइलम, यानी कि ये क्या है, बाहर की ओर वृद्धि कर रहा है। वो कहाँ कर रहा था, अंदर की ओर, ये कहाँ कर रहा है, बाहर की ओर, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है, प्रोटोजाइलम, ठीक है। तो मुझे लगता है दोनों चीजें आपको यहाँ पर क्लियर हो जानी चाहिए बहुत अच्छे तरीके से, बिल्कुल भी क्या है क्लियर कोई भी ऐसा ना बोले कि क्लियर नहीं है, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से देखो, बहुत सिंपल तरीके से यहाँ पर आपको समझाया है, कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखना है। हम्म, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब इसी तरीके से हम किसको समझते हैं, अब थोड़ा सा लो फ्लो, उसको किसको, फ्लोएम को समझ लेते हैं, है ना। तो फ्लोएम को समझते हैं तो फ्लोएम के लिए क्या बोलेंगे, फ्लोएम के लिए क्या बोलेंगे कि भाई ये भी दो तरीके का होता है, ठीक है, ये भी दो तरीके का है, ठीक। तो पहला यहाँ पे क्या था हमारे पास, प्रोटोजाइलम, और दूसरा क्या था, मेटाजाइलम। यहाँ पर क्या होगा, प्रोटो फ्लोएम, ठीक है, और यहाँ क्या होगा, मेटा फ्लोएम, ठीक है। यहाँ पर ये दोनों चीजें यहाँ पर ऐसे आएंगी। फिर यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमने किसकी बात करी थी, हाँ यहाँ पर हमने किसकी बात करी थी कि भाई ये प्रोटोजाइलम क्या होता है, आकृति में बड़ा होता है, वो छोटा होता है यहाँ पर, ठीक है, प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम। यहाँ पर हम किसकी बात करेंगे भाई, यहाँ पर हमारे पास कौन आ जाएगा, यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा चालनी नलिका। यहाँ पर हम बात करेंगे चालनी नलिका के बारे में कि ये आकृति में कैसी होती है, आकृति में बड़ी होती है, ठीक। और यहाँ कैसी होती है चालनी नलिका, चालनी नलिका ये कैसी होती है, आकृति में छोटी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीजें हम देखेंगे, क्लियर इतना, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम के बारे में इतना जान लो, वो ज्यादा जरूरी है, ठीक है। चलो ओके, हम्म, अब हम बात कर रहे हैं संवहन ऊतक तंत्र की बात करेंगे हम। हम्म, संवहन ऊतक तंत्र की हम बात करते हैं, ठीक है। तो आ, संवहन ऊतक तंत्र की जब हम बात करते हैं तो भाई ये क्या है, इस संवहन ऊतक तंत्र में यहाँ पर क्या होता है, क्या होता है कैम्बियम के आधार पर यहाँ क्या है, जो कैम्बियम है उसकी उपस्थिति के कारण, ठीक है, ये जो कैम्बियम है इसकी उपस्थिति, इसकी उपस्थिति के कारण क्या होता है, किसी भी पादप, किसी भी पादप, किसी क्या हो गया, किसी भी पादप, लेकिन ज्यादातर द्वि बीज पत्री, ठीक है, ये जो है कैम्बियम जो है ये क्या होता है बेसिकली, किसी भी पादप जैसे यानी कि हम ले सकते हैं ज्यादातर द्विबीजपत्री की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्या करता है ये द्वितीयक, द्वितीयक वृद्धि करने, वृद्धि करने के लिए अंग होता है ये, ठीक है, होता है। किसी भी क्या करता है द्विबीजपत्री में जो द्वितीयक वृद्धि होती है उसको करने के लिए जो अंग होता है वो क्या है, कैम्बियम है, ठीक। अब ये जो कैम्बियम है ये क्या है, ये जो संवहन होता है ये कैसा है, दो प्रकार का है, इसको जान लो, ठीक है। ये क्या है, दो प्रकार, ठीक है जी, मान लेते हैं हम ये दो प्रकार का है, ठीक। अब वो दो प्रकार कौन से हैं वो कैसे समझेंगे हम, वो ये देखो कैसे समझते हैं कि हमने क्या किया, ये लो जी, ये लो, ठीक है। अब हमें क्या मालूम है कि भाई पहले में और दूसरे में दोनों में क्या मौजूद है, यहाँ हो गया अपना फ्लोएम और जाइलम, यहाँ क्या है फ्लोएम और जाइलम। अब कंडीशन ये आती है भाई कि इनके मध्य में क्या होता है, इनके मध्य में एक इस तरीके से अंग मौजूद होता है, ठीक है, उसकी उपस्थिति के हिसाब से क्या है यहाँ पर सारा खेल चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर मध्य में अंग, तो यहाँ मध्य में, मध्य में क्या मौजूद होता है, यहाँ पर, यहाँ पर कैम्बियम होता है, ठीक है, मध्य में कैम्बियम मौजूद होता है, ठीक। अब इसकी उपस्थिति के कारण क्या है, यहाँ पर सारा खेल चल रहा है, ठीक है। ये क्या काम करता है, हमने बताया था द्वितीयक वृद्धि करता है ये, ठीक है, यानी कि किसमें, मोटाई का काम करता है, ठीक है। अब हमने क्या बोला है, किसमें पाया जाता है, द्विबीज पत्री में पाया जाता है, ठीक है। किसमें पाया जा रहा है ये, द्विबीजपत्री में पाया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर कैम्बियम है मध्य में, ठीक है। अब यहाँ पर समझो कि यहाँ जो कैम्बियम उपस्थित है, यहाँ जो ये कैम्बियम उपस्थित है, ठीक है, ये जो उपस्थित है, तो ये जो कंडीशन होगी क्या कहलाएगी, ये हमारी कंडीशन कहलाएगी खुला संवहन तंत्र, खुला संवहन तंत्र कहलाएगी, जिसमें क्या है, ये कैम्बियम उपस्थित है। यहाँ पर कैम्बियम उपस्थित है, इसलिए क्या, क्या कहलाया, ये खुला संवहन तंत्र कहलाया। पहला प्रकार ये हो गया। दूसरे प्रकार की बात करते हैं तो दूसरे प्रकार में क्या है, ये एक बीजपत्री पौधों में पाई जाती है। ये किसमें पाया जा रहा है, एक बीज पत्री। किसमें पाया जा रहा है, ये एक बीजपत्री पौधों में पाया जा रहा है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये जो कैम्बियम है, ये जो कैम्बियम है ये क्या है, नहीं है। यहाँ पर ये जो कैम्बियम का जो संरचना है इसमें नहीं पाई जा रही है, ठीक है, इस तरीके की संरचना में। तो भाई यहाँ क्या होगा, यहाँ नहीं पाई जा रही है, तो यहाँ पर क्या होगा, ये क्या होगा भाई, बंद प्रकार का संवहन ऊतक, ठीक है, ये क्या है, बंद प्रकार का संवहन ऊतक। जहां पे ये संरचना पाई जा रही है वो क्या है, खुला संवहन तंत्र, ठीक है, और यहाँ क्या है, यहाँ नहीं है, तो ये क्या है अपना बंद प्रकार का संवहन ऊतक तंत्र, ठीक है। चलो ठीक है, तो इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई है, फटाफट से थम्स अप करके दिखा दो ताकि मैं क्लास को आगे बढ़ा सकूं। फटाफट से दिखा दो जल्दी से, हम्म जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, किस किस को समझ में आ गया। मुझे लगता नहीं है कि इसमें कोई कंफ्यूजन होना चाहिए, बहुत ही इजी सी सिंपल सी चीजों में बताया है, तो आपको ये सारी चीजें समझ में आनी चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। हम्म ओके, हम्म अब थोड़ा सा जान लेते हैं कि भाई ये क्या है संवहन ऊतक की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसमें क्या है, इसमें जटिल ऊतक, जाइलम तथा फ्लोएम तथा फ्लोएम होते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, ये तीनों चीजें पाई जाती हैं। अब ये जो जाइलम और फ्लोएम है, ठीक है, ये जो जाइलम और फ्लोएम है ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, मिलकर संवहन, संवहनी ऊतक। क्या हो गया इसमें, तो इसको तो मैं झटक भी नहीं सकती, अरे चल गया भाई, ऊतक तंत्र बनाते हैं, ठीक है। क्या बनाया इन्होंने मिलके, संवहनी ऊतक तंत्र बनाया। जटिल ऊतक, जाइलम और फ्लोएम होते हैं इसमें, ठीक है, और ये तीनों मिलके क्या बना रहे हैं, संवहनी ऊतक तंत्र बना रहे हैं। करेक्ट इतना। चलो इसके बाद बोलूं कि भाई द्विबीजपत्री में जो है, अगर हम द्विबीजपत्री की बात करते हैं, द्विबीजपत्री की बात करते हैं, तो यहाँ पर क्या है, जाइलम व फ्लोएम के बीच क्या मौजूद है? इनके बीच में कैम्बियम मौजूद है, ठीक है, इनके बीच कैम्बियम होता है, ठीक है। अब ऐसे जो संवहनी बंडल होते हैं, ठीक है, ऐसे संवहनी जो बंडल होते हैं जिनमें कैम्बियम होता है, ऐसे संवहनी बंडल, ऐसे संवहनी बंडल जिनमें क्या है, जिनमें क्या है, कैम्बियम, जिनमें क्या है, कैम्बियम है, ठीक है, जिनमें क्या है, कैम्बियम होते हैं। और क्या होता है, और लगातार लगातार क्या करते हैं, द्वितीयक, द्वितीयक जाइलम, हम्म, जाइलम व फ्लोएम, जाइलम व फ्लोएम बनाते हैं, ठीक है। तो उन्हें क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं हम खुला संवहन बंडल, ठीक है, या फिर तंत्र। इनको क्या बोला हमने, खुला संवहन बंडल या फिर तंत्र, ठीक है, कि भाई जटिल ऊतक होता है, इसमें जाइलम होता है और फ्लोएम होता है। अब हमको पता था कि जाइलम और फ्लोएम मिलके क्या कर रहे हैं, संवहनी ऊतक तंत्र बना रहे हैं, हमने ये पहले बात कर ली थी, ठीक है। फिर क्या है भाई, द्विबीज पत्रों की अगर बात कर रहे हैं तो जाइलम और फ्लोएम के बीच में यहाँ पर कैम्बियम होता है, जो हमने यहाँ समझा है, ये द्विबीजपत्री है और ये क्या है, एक बीजपत्री है। हम्म, तो यहाँ पर क्या है, कैम्बियम है। अब ऐसे संवहनी बंडल जिनमें क्या है, कैम्बियम मौजूद है और लगातार क्या कर रहे हैं, वो द्वितीयक जाइलम व फ्लोएम बना रहे हैं, ठीक है, यानी कि वृद्धि कर रहे हैं, तो उन्हें क्या कहा, खुला संवहन बंडल कहा, ठीक है। चलो इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ किसकी, एक और चीज की बात कर लेते हैं, एक बीज पत्री की बात करते हैं। चलो अब, ठीक है, एक बीज पत्री की अगर अब हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, ऐसे पादपों में क्या है, कैम्बियम, कैम्बियम, कैम्बियम क्या है, नहीं होता है, नहीं होता है, क्योंकि वो क्या करते हैं, द्वितीयक ऊतक नहीं बनाते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, क्योंकि क्योंकि ये जो होते हैं ये द्वितीयक ऊतक नहीं बनाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये द्वितीयक ऊतक नहीं बनाते हैं और इसीलिए इनको क्या कहते हैं, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं हम, बंद संवहन बंडल, ठीक है, इसीलिए इनको क्या बोला हमने, बंद संवहन बंडल बोला, ठीक है, या बंद संवहन ऊतक तंत्र, कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। तो इतनी बात मुझे लगता है आप सभी को समझ में आ गई होगी ये एक्चुअली में मैडम हमको यहाँ पर क्या बताना चाह रही है, है ना। मुझे नहीं लगता कोई गड़बड़ करनी चाहिए, इतने से इजी शब्दों में यहाँ पर समझाया है, देखो एक एक चीज लिख के समझाई है, प्यार से समझाई है, ठीक है। तो प्यार का फायदा मत उठाना, समझ लेना इसको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो अब, अब देखो, जब जाइलम और फ्लोएम एकांतर तरीके से भिन्न त्रिज्या पर होते हैं तब ऐसे बंडल को अरीय कहते हैं, जैसे कि मूल में होता है, जैसे कि मूल में होता है, ठीक है। संयुक्त बंडल में जाइलम और फ्लोएम जो है एक ही त्रिज्या पे होते हैं, एक ही त्रिज्या पे होते हैं, जैसे तने तथा पत्तियों में संयुक्त संवहन बंडल में प्राय फ्लोएम जाइलम के बाहर की ओर होता है। अब हमने क्या बोला कि चलो इसको स्थिति के आधार पर देख लेते हैं, ठीक है, कि चलो स्थिति के आधार पर इसको देखते हैं। चलो स्थिति के आधार पर अगर हम देखेंगे तो दो तरीके से हमने बोला, एक तो अरीय हो गया है, दूसरा संवहन संयुक्त हो गया है, ठीक है। अरीय क्या है, अरीय, हाँ अरीय संवहन बंडल, ठीक है, एक तो ये हो गया है और दूसरा क्या है, संयुक्त, हम्म संयुक्त संवहन बंडल, ठीक है, दूसरा हमारे पास ये आ गया यहाँ पर। चलो समझते हैं। अब यहाँ पर बात हम जब अरीय की करते हैं तो ये संरचना हमको जड़ में दिखाई देती है, जड़ में दिखती है ये, या बोल दो मिलती है, ये संरचना हमको जड़ में दिखाई देती है, ठीक है। और जो संयुक्त है ये आपको जड़ तना सब में दिखाई देगी। कहाँ दिख रही है, जड़ तना में, दोनों में दिख रही है, ठीक है। वो किसमें है देखो, समझ में आया, वो जड़ में है और ये जड़ और तना दोनों में है, ठीक। अब चलो इसका क्या करते हैं, एक डायग्राम बना लेते हैं। चलो समझा देते हैं एक डायग्राम बना के कि भाई हमको मालूम है कि सबसे बाहर क्या है, सबसे बाहर क्या पाई जाती है, एक लेयर जो पाई जाती है ये वाली, इसकी अगर हम बात करें तो ये क्या है, जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ ये लेयर कौन सी है, बताओ। ये जो लेयर बनाई है ये है हमारी बाह्य, हाँ क्या है ये, बाह्य त्वचीय ऊतक, यहां लिख देते हैं बाह्य त्वचीय ऊतक है ये, ठीक। फिर हमने क्या बोला कि इसके अंदर क्या पाया जाता है, भरण ऊतक तंत्र पाया जाता है। चलो लाल रंग से बना देते हैं, ठीक है, कि लो भाई यहां से लेके ये इतना मोटा, ठीक है, ये क्या है इतना मोटा हमारा भरण ऊतक तंत्र है ये। ये सिर्फ एक समझाने के लिए है इन चीजों को, ये मत सोचना कि ये ऐसा ही होता है। देखो ये चीज मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ ऑलरेडी पीछे, ठीक है, डायग्राम बना के, तो कंफ्यूजन बिल्कुल मत रखना। तो ये क्या है हमारा लाल वाला हिस्सा पूरा भरण ऊतक तंत्र है ये, ठीक है। चलो मान लिया ये है। अब इसके अंदर क्या है कि भाई ये जाइलम और फ्लोएम है वो एकांतर क्रम में है। हमने क्या बात करी, एकांतर क्रम में, यानी कि किस में मिलते हैं ये, एकांतर क्रम में मिलते हैं, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम। तो एकांतर क्रम क्या हो गया, देखो ऐसे समझाते हैं अभी कैसे हो गया है, ठीक है। एकांतर क्रम मतलब कि एक बार जाइलम एक बार फ्लोएम, एक बार जाइलम एक बार फ्लोएम। हम्म, कौन सा ये वाला कलर तो हो गया इसके अंदर, ये रहा जाइलम, लो, ठीक है। फिर फ्लोएम कौन से कलर से लिखे, चलो इससे लिख देते हैं। ये आ गया आपका फ्लोएम, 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 ठीक है, एक एक्स्ट्रा बन गया वैसे तो क्या करते हैं, लो एक और बना लेते हैं भाई, वरना इन, इनकी कमी तो पूरी करनी पड़ेगी ना अपने को, है ना। चलो तो ये उठाया था हमने, लो ये आ गया फ्लोएम, ठीक है, और ये दोनों क्या आ गए अपने। फिर यहाँ पे एक कमी रह गई, बताओ, लो इसके बीच में डाल देते हैं इसको, ठीक है, लो ये आ गया फ्लोएम, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से होता है, xylem phloem xylem phloem xylem phloem xylem phloem xylem phloem xylem phloem. तो ये क्या है, एकांतर तरीके से एक ही क्रम में है, ठीक है। वहीं अगर मैं बात संयुक्त संवहन की करती हूँ तो संयुक्त में क्या है भाई, ये सात होते हैं बंडल, ठीक है, ये, ये क्या होते हैं, सात होते हैं। देखो लेयर्स तो बाहर वाली सब ऐसे ही रहेंगी, अगर आप बोलते हैं तो दोबारा बना देती हूँ लेयर्स, ठीक है। चलो फिर से समझो लेयर्स के बारे में। सबसे बाहर हमारी क्या है ये, अगर मैं ब्लू कलर की लेयर बनाती हूँ ये, तो सबसे बाहर ये लेयर हमारी क्या है, बातें मत करो, बातें मत करो, समझ लो इसको। सबसे बाहर वाली हमारी क्या है, बाह्य त्वचीय, ठीक है, तंत्र, ठीक है। इसके अंदर पूरा लाल वाला पोर्शन था, ये पूरा लाल वाला पोर्शन था इसके अंदर, ये लो जी लाल वाला पोर्शन आ गया है पूरा। ये रफ डायग्राम है, ऐसा मत सोच लेना सच में कि ये ऐसा ही होता है, क्योंकि इसका डायग्राम मैं ऑलरेडी आपको बना के समझा चुकी हूँ, ठीक है। मैं इसका नाम क्या दे देती हूँ, ये पूरा पोर्शन जो है लाल वाला, ये क्या है, भरण ऊतक तंत्र है ये, ठीक है। ये भरण ऊतक तंत्र हो गया। अब इसके अंदर क्या है कि इसके अंदर किस तरीके से मौजूद होंगी, ये जो है अपना जाइलम फ्लोएम कैसे मौजूद होगा, तो यहाँ पर हमने क्या बोला, ये साथ में होता है, ठीक है। ये कैसे होते हैं, साथ साथ, कैसे है ये, साथ साथ होते हैं। अब साथ साथ कैसे होते हैं देख लो, लो जी इस तरीके से होते हैं, साथ साथ होते हैं। अब साथ साथ होते हैं, कौन मुझे बताएगा कि साथ साथ कैसे होते हैं, फटाफट से बता दो, कौन बताएगा कि साथ साथ कैसे होते हैं। यहाँ पर भाई बाहर क्या होता है, फ्लोएम होता है और जाइलम अंदर होता है, इन चीजों का ध्यान रखना। ये रहा बाहर फ्लोएम, ये रहा फ्लोएम बाहर की तरफ, ठीक है, और जाइलम कहाँ है, अंदर की तरफ, ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीजें समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है और मुझे नहीं लगता कि ये समझने में इतना टफ था कि आपको समझ में नहीं आया होगा। समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और कमेंट में जरूर बताना कि कितना मजा आया, ठीक है। चलो फिर आज के लिए तो बस इतना ही है, है ना। अगली क्लास में मिलेंगे और एंजॉय करेंगे और खूब सारी बातें करेंगे ऐसे ही अपने पढ़ाई से रिलेटेड, ठीक है। तो जल्दी से मुझे बता दो सब लोग कमेंट्स में कि कितना मजा आया क्लास को समझने में, क्योंकि मुझे नहीं लगता क्लास में मजा नहीं आया होगा, क्योंकि मैंने हर बार क्या समझाया है कि भाई मजा अपने अंदर से क्रिएट करना पड़ता है, कोई बाहर से हमको लाके मजा नहीं देता है। जब तक आप खुद मजा फील नहीं करोगे कि हाँ हमको मजा आ रहा है समझने में, कोई नहीं आपकी हेल्प कर सकता है। तो पढ़ाई में मजा लाना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छे से रहिए और अपना ख्याल रखिए और इसको रिवाइज करते रहिए, ठीक है। Bye bye.